हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आज हम कवर करेंगे Oceanography TrujilloThurman बुक का चैप्टर 5, जो कि हमारा है वाटर एंड सीWATER। तो आज हम इसमें पूरे अच्छे तरीके से इसे कंप्लीट करेंगे। बाकी अगर कुछ बच जाए तो हम उसे नेक्स्ट पार्ट में अच्छे तरीके से कवर कर लेंगे। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैप्टर 1 टू 4 नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ पर सर्च कर सकते हैं और उसे अच्छे तरीके से देख सकते हैं। पहले आप उन्हें देख लीजिए, सीरियली वाइज पढ़ाई कीजिए, आपको आसानी होगी। अगर अभी तक आपने Oceanography बुक नहीं खरीदा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां पर जाकर इसे अच्छे तरीके से ख़रीद सकते हैं। बाकी अगर आपको लगता है कि इतने लो क्वालिटी में क्यों दिया गया है, तो ये सीरीज़ का बस ये मकसद है कि आप अपने बुक को खोलें और मेरे साथ पढ़ाई करें और हम दोनों एक साथ मिलकर दोनों बुक को पूरे अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे, ताकि नेट में किसी प्रकार का भी हमारा क्वेश्चन आए, कहीं से भी आए, तो हम उसे सॉल्व करने के कैपेबल होंगे। ठीक है, अगर आप नोट बेसिस पे रहते हैं तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो हम सॉल्व नहीं कर पाएंगे, थोड़ा सा भी कॉन्सेप्चुअल बेस्ड रहता है और नोट नोट में हम उतना अच्छे तरीके से उसे कवर नहीं कर पाते हैं। तो पूरा टोटल अच्छा बुक से हम पढ़ेंगे, तो आप मेरे साथ बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ से हमारा टॉपिक हो जाता है चैप्टर 5, हम्म, चैप्टर 6, चैप्टर 7। ये चैप्टर, ये जो चैप्टर मेनली है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इधर हो जाते हैं। इधर से फॉरवर्ड आगे जितने चैप्टर्स हैं मेनली आसपास तक नाइन, नाइन या 10 तक ऐसे चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और मेनली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो हमारा चैप्टर 7 है, जिसे बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। और अभी फ़िलहाल हम पढ़ते हैं चैप्टर 5। तो चैप्टर 5 में क्या बोला है कि हमारा टेम्परेचर वेरिएशन, हम्म, इसके बारे में बोला है। तो देखिए कि हमारे सपोज अगर ये ओशन है तो ओशन के अगर हम बहुत ही दूर रहते हैं, जैसे कॉन्टिनेंट के पास, जैसे बहुत ही दूर आसपास रहते हैं, तो वहाँ पर हमारा देखा जाता है कि वहाँ पर टेम्परेचर वेरिएशंस बहुत ही जल्दी पाए जाते हैं, मतलब बहुत टेम्परेचर वेरिएशन बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में पाए जाते हैं। ठीक है, लेकिन वही अगर हमारा इधर देखा जाए तो ओशन के पास, ओशन के पास वाले एरिया जो रहते हैं, कोस्टल एरिया जो रहते हैं, उस जगह पे हमारा टेम्परेचर वेरिएशन बहुत ही कम पाया जाता है, या ऐसा बहुत ही कम केसेस होते हैं जहाँ पर ही हमारा यहाँ पर सीवियर टेम्परेचर वेरिएशन पाया जाएगा। तो हमारा ऐसा हो किस लिए रहा है, हमारा कोस्टल रीजन के पास हमारा माइल्ड क्लाइमेट क्यों पाया जा रहा है? तो वाटर का एक यूनिक थर्मल प्रॉपर्टीज़ ऐसे होते हैं जिसके वजह से हमारा ऐसा होता है। और फिर हमारा वाटर कैसे प्रॉपर्टीज़ होते हैं, फिर उसका आ, वाटर का एटम का अरेंजमेंट भी इसी प्रकार से हुआ रहता है। और फिर जो उनका मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, वो भी एक दूसरे से इस तरीके से अटैच होते हैं। तो कैसे वो होते हैं वो हम आपको बताएंगे। और उसके वजह से हमारा जो होता है वाटर का एबिलिटी रहता है कि वो बहुत ही अमाउंट का हीट को वो एब्जॉर्ब करके रख सकता है और ऑलमोस्ट हर कुछ डिज़ोल्व कर सकता है।
ऐसा देखा गया है कि हमारा वाटर जो है कॉमनली पाया जाता है, जिसकी वजह से उसके प्रॉपर्टीज़ को हम ग्रांटेड हल्के में ले लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, वाटर एक बहुत ही पिक्यूलर सब्सटेंस है पूरी पृथ्वी में। जैसे अगर एग्जांपल हम देखें तो ऑलमोस्ट हर लिक्विड जो होते हैं जब उनका फ्रीजिंग पॉइंट आता है तो हमारा वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, मतलब एक हिसाब से वो भारी हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन वही हमारा वाटर जो है जब उसका फ्रीजिंग पॉइंट आता है तो वो हमारा क्या होता है, जब हमारा वो होता है एक्सपांड हो जाता है, हम्म, एक्सपांड होने की वजह से वो हल्का हो जाता है, जिसके वजह से जब वो फ्रीज होता है तो उसके आइस फ्लोट जो होते हैं उसके वाटर सरफेस पे ही आके फ्लोट करते हैं। हम्म, लेकिन अगर हमारा वाटर जो है इसी टाइप का ही ये जो केमिकल कंपाउंड जो है अदर टाइप के लिक्विड जो थे उसके ऐसा अगर प्रॉपर्टी हमारा अगर शो करता तो हमारा आइस जो है वो सिंक हो जाता, हम्म, भारी होता तो वो सिंक हो जाता। और फिर हमारा जितने भी temperate zone lake, temperate zone lakes है, पॉन्ड्स है, रिवर्स है या ओशंस, वो हमारे क्या होते हैं, वो हमारा फ्रीज हो जाता, सॉलिड पूरा फ्रीज हो जाते, पूरा सॉलिड फॉर्म में फ्रीज हो जाते, फ्रॉम बॉटम अप, पूरे बॉटम से हमारा फ्रीज हो जाते। तो इस टाइप के केस में हमारा इस टाइप यहाँ पर तो लाइफ एग्जिस्ट नहीं करता, और यहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट नहीं करता तो फिर यहाँ ओशन से हमारा लाइफ ये इवॉल्व हुआ है, तो वहाँ से हमारा मतलब ऑलमोस्ट लाइफ कभी इवॉल्व ही नहीं होता, ना ही कभी एग्जिस्ट कर पाता। हम्म? तो इसलिए इस टाइप का वाटर का ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक प्रॉपर्टी हमें ऐसा देखा जाता है। और हाँ, यहाँ पर अगर हम देखें तो केमिकल प्रॉपर्टी जो है वाटर का are also essential for sustaining all forms of life. Chemical property जो है वाटर का वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और प्राइमरी कंपोनेंट जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के हैं वो क्या हैं, वाटर हैं। Primary component of all living organisms is water. वैसे ही बेसिक कंपोनेंट ऑफ लाइफ जैसे हम बोलते हैं सेल है, वैसा ही हमारा primary component of all living organisms is water, याद रखिए इसे। हम्म? फिर वाटर कंटेंट जो है ऑर्गेनिज्म में ये किस प्रकार से रेंज करते हैं, कैसे कैसे होते हैं। जैसे ह्यूमन में देखा जाए तो वाटर कंटेंट हमारा कितना पाया जाता है ह्यूमन में, 65%। इसे याद रखिए ह्यूमन में वाटर परसेंटेज कितना पाया जाता है, 65%। वही अगर मोस्ट प्लांट्स में देखा जाए, बहुत सारे प्लांट्स में, मोस्ट प्लांट्स में वो हमारा 90% हो जाएगा। और फिर हमारा जेलीज में, जेली एक टाइप का ये है, एनिमल है, तो जेली, जेली फिश जो बोलते हैं हमारा, हम्म, तो उसमें लगभग 95% हमारा वाटर पाया जाता है, ठीक है। और हमारा जो ब्लड है, आवर ब्लड जो कि हमारा सर्व करता है न्यूट्रिएंट को ट्रांसपोर्ट करने में और वेस्ट को रिमूव करने में हमारे बॉडी के अंदर, उसमें लगभग हमारे ब्लड में 83% वाटर पाए जाते हैं। कितना? 83% वाटर हमारे सिर्फ ब्लड में से पाए जाते हैं। तो वाटर के वजह से हमारा प्लानट में लाइफ पॉसिबल है और इसमें बहुत ही अलग इसका बहुत ज़्यादा यूनिक प्रॉपर्टी है और जिसकी वजह से हम प्लानट में रह पाते हैं। तो अभी हम इसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से आगे पढ़ेंगे कि क्या है क्या नहीं है, इसके वाटर मॉलिक्यूल कैसे होते हैं, डायग्राम इनका देखेंगे अच्छे से। तो लेट्स स्टार्ट. हमारा वाटर का ऐसा बोला गया कि वाटर का ऐसा अनयूजुअल केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्यों पाया जाता है, तो इसे समझने के लिए हम पहले उसका कुछ केमिकल स्ट्रक्चर देखते हैं, उसे केमिकल स्ट्रक्चर के बारे में। तो पहले अगर एटॉमिक स्ट्रक्चर देखें तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में पहले हम जानते हैं एटम। एटम क्या होता है, ये बहुत ही स्मॉलेस्ट पार्टिकल, इसे हम देख नहीं सकते हैं। और ये है basic building blocks of all the matter. जितने ही मैटर मौजूद हैं उनका बेसिक बिल्डिंग, मतलब जैसे हमारा एक टेबल है लोहा का, हम्म, तो लोहा का टेबल का एक एटम जो होगा जिससे वो सब मिलकर बना हुआ है, अरबों एटम सब मिलकर जो हमारा लोहा सपोज एक बना हुआ है, एक पीस जो बना हुआ है, आयरन बना हुआ है, उसमें से जो उसका एक पीस होगा जो वो डिनोट करेगा, जो एटम होगा वो डिनोट करेगा, टोटल इसके प्रॉपर्टीज़ को वो डिनोट करता है। तो वही हमारा एटम होता है। तो एटम क्या है, ये हमारा बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स है सारे मैटर के, जहाँ पर हर फिजिकल सब्सटेंस जो है, जो हमारे आसपास हमारे दुनिया में हम देखते हैं, जैसे कि chair, table, book, people, air, हम जो एयर तक भी जो हम ब्रीथ करते हैं वो हमारा एटम से मिलकर बना हुआ है। तो एटम एक रिजेंबल करता है, एक माइक्रोस्कोपिक स्फीयर टाइप का है और उसमें हमारा smallest form of matter exist करते हैं, known smallest form of matter, smallest form of matter वह माना जाता है। हम्म, और एडिशनली ऐसा देखा गया है स्टडी में कि एटम हमारा compose of even smaller particles called sub atomic particles. हमारे एटम्स में सब एटॉमिक पार्टिकल्स मतलब बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स हमारे पाए जाते हैं। फिर जो हमारा, जैसे कि हम इस फिगर में देख सकते हैं, as we show in this figure, जो न्यूक्लियस है हमारा, हम्म, ये देख रहे हैं आप, ये वाला जो पोर्शन में, हम्म, जो न्यूक्लियस है वो हमारा एटम के अंदर, उसमें हमारा क्या दिख रहा है, प्रोटॉन और हमारा न्यूट्रॉन्स दिख रहे हैं, ठीक है। और फिर इलेक्ट्रॉन जो है हमारा वो इजीली इधर उधर फ्रिक्वेंटली इधर मूव कर रहा है, हम्म, इलेक्ट्रॉन्स जो है। और हमारा जो ये प्रोटॉन है इसका चार्ज कैसा होता है, अगर चार्ज देखा जाए तो प्रोटॉन का हमारा चार्ज होता है पॉजिटिव चार्ज होता है और न्यूट्रॉन्स का हमारा होता है न्यूट्रल चार्ज होता है। और इधर जो हमारा इलेक्ट्रॉन जो है जो फ्रीली मूव कर रहे हैं वो हमारा उसका चार्ज कैसा होता है, वो हमारा नेगेटिव चार्ज होता है। और ये प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो होता है हर एटम में वो इक्वल ही इक्वल ही अमाउंट में पाए जाते हैं, ना कम ना ज़्यादा। जैसे एग्जांपल अगर हम देखा जाए तो ऑक्सीजन का एग्जांपल हम लें तो ऑक्सीजन में हमारा क्या होता है, हमारा आठ प्रोटॉन और आठ इलेक्ट्रॉन ही पाए जाते हैं और कुछ कुछ केसेस में हमारा आठ न्यूट्रॉन भी पाए जाते हैं। लेकिन न्यूट्रॉन का न्यूट्रल चार्ज होने के कारण उसमें कोई भी इफेक्ट पड़ता नहीं है। हम्म?
तो वही सब बेसिकली इसमें है और इसमें कुछ खास है नहीं। और हाँ, इलेक्ट्रॉन का जो वेट अगर पूछा जाए तो इलेक्ट्रॉन का वेट जो होता है, मास जो होता है हमारा, वो वन बाय टू थाउजेंड होता है कितना, आइदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का, मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का one by two thousand mass जो होता है वो हमारा इलेक्ट्रॉन का होता है, मतलब बहुत ज़्यादा हल्का होता है, ठीक है। और फिर अभी हम पढ़ते हैं वाटर मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर कैसा है, ये ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में। नाउ द वाटर मॉलिक्यूल, तो ये वाटर मॉलिक्यूल है क्या? पहले हम जानते हैं कि मॉलिक्यूल क्या होता है। तो मॉलिक्यूल मतलब एक मास, जिसका कोई मास हो। जब हमारा दो या दो से ज़्यादा एटम्स एक साथ अगर पाए जाते हैं, अगर एक साथ होते हैं, तो उसको हम मॉलिक्यूल बोलते हैं, जिसमें वो इलेक्ट्रॉन्स का आदान प्रदान मतलब शेयर करते हैं आसपास में, आपस में। और मॉलिक्यूल जो होते हैं ये हमारा सब्सटेंस का एक स्मॉलेस्ट पीस होते हैं जो कि एग्जिस्ट करता है, और ये हमारा जो पूरा सब्सटेंस होता है उसका पूरा ही ओरिजिनल प्रॉपर्टी को ये शो करता है। वही जो मैं एग्जांपल आपको केस दिया था, वही जो आयरन का, उसका एक छोटा सा प्रॉपर्टी जो होगा वो उसके टोटल प्रॉपर्टी को ही डिनोट करेगा। जो इसका छोटा प्रॉपर्टी जितना इसका पाया जाएगा वैसा ही पूरा इसका टोटल प्रॉपर्टीज भी पाया जाएगा। तो वही यहाँ पर बोला गया है। और फिर जब हमारा एटम कंबाइन करते हैं दूसरे एटम के साथ, तो हमारा यहाँ पर वो मॉलिक्यूल का फॉर्म करते हैं, और वो वहाँ पर क्या करते हैं, शेयर करते हैं इलेक्ट्रॉन्स और ट्रेड करते हैं इलेक्ट्रॉन्स का, ठीक है, आदान प्रदान वहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का होता है। और यहाँ वो फिर एक केमिकल बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं, जिसके वजह से हम जो जानते हैं कि केमिकल फॉर्मूला है वाटर का वो क्या होता है, एच टू ओ, जिसमें हमें क्या देखा जा रहा है कि यहाँ पर हमारा दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन पाया जा रहा है, जिसके वजह से हमारा एक वाटर मॉलिक्यूल बनता है, ठीक है। वाटर मॉलिक्यूल बनने के लिए हमारा क्या, दो हाइड्रोजन एटम और एक ऑक्सीजन एटम का दरकार होता है। ज्योमेट्री, तो ज्योमेट्री की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये होता क्या है, हमारा एटम वो रिप्रेजेंट करता है स्फीयर बहुत ही अलग अलग साइज का, ठीक है। अलग अलग एटम मतलब अलग अलग एटम में अलग अलग टाइप को वहाँ पर स्फीयर्स पाए जाएंगे अलग अलग साइजेस के। और एक जनरल रूल है, जनरल रूल थंब है कि जितने इलेक्ट्रॉन एक एटम में पाए जाएंगे उतना ही बड़ा उसका स्फीयर होगा। तो उसकी वजह से क्या होता है, ऑक्सीजन एटम जिसका आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, हम्म, ऑक्सीजन एटम जिसका आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसका साइज जो होता है वो हाइड्रोजन एटम जिसका वन इलेक्ट्रॉन होता है उसका डबल होता है। मतलब ऑक्सीजन एटम जिसका आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं वो डबल होता है as compare to size of a hydrogen atom with one electron. और फिर एक वाटर मॉलिक्यूल जिसका हमारा सेंट्रल ऑक्सीजन एटम पाया जाता है, सेंट्रली ऑक्सीजन एटम पाया जाता है, वो कोवेलेंटली बॉन्डेड है किससे, दो हाइड्रो दो हाइड्रोजन एटम से, हम्म? दो हाइड्रोजन एटम से एक ऑक्सीजन जो है हमारा वो कोवेलेंटली बॉन्डेड है, जो कि सेपरेटेड हुए हैं एक दूसरे से by an angle of about 105 degree.
याद रखिए कितना, 105 डिग्री। यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन, हाइड-, ये hydrogen, hydrogen H two O, oxygen यहाँ पर है हमारा, तो ये हाइड्रोजन का हमारा कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पर, ये देखिए ध्यान से, और ऑक्सीजन का कैसा है, नेगेटिव चार्ज है। और यहाँ पर ही हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच हमारा कितना एंगल है, कितना डिग्री का, 105 डिग्री। ये हमारा एग्जाम में पूछा भी जाता है कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में हमारा कितना डिग्री का एंगल है इन वाटर मॉलिक्यूल। ओके, हमारा जो ये कोवलेंट बॉन्ड है ना, वो बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग केमिकल बॉन्ड है, हम्म, जिसको तोड़ने के लिए हमें बहुत ही अमाउंट का एनर्जी को दरकार होता है। और अभी रिसेंटली अभी देखा गया है कि आईआईटी दिल्ली, आईआईटी दिल्ली के जो ये हैं वहाँ पर ही हमारा वाटर से हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को एक्सट्रैक्ट करने का एक तरीका निकाला गया है, जो कि हमारा हाइड्रोजन को फिर फ्यूल के जैसा इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा हमारा प्रोग्रेस है अभी जैसे हो रहा है। तो ये बस रिसेंट न्यूज़ था, तो मैंने आपको बता दिया। और फिर अगर देखा जाए तो हमारा वाटर एटम जो होता है वो स्ट्रेट लाइन में, बीइंग इन स्ट्रेट लाइन नहीं है, मतलब जैसे ये एच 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 ओ ऐसे डायरेक्ट नहीं है, क्या है इसमें जो बैंड है एक दिख रहे हैं, अब ये जो 105 डिग्री का जो बैंड दिखा तो वही इसी की वजह से हमारा एक वाटर का एक यूनिक प्रॉपर्टीज़ होता है। तो हम इसको पढ़ लेते हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है कि instead of water atom being in straight line like most other molecules, both hydrogen atoms are on the same side of the oxygen atom. This unusual bend in the geometry of the water molecule is the underlying cause of most of the unique properties of water. Okay, fine. अभी हम पढ़ते हैं पोलैरिटी। ना वाटर मॉलिक्यूल का जो हमारा एक बैंड ज्योमेट्री पाया जा रहा है, बैंड ज्योमेट्री मतलब यहाँ पर ही बैंड एक तो हो रहा है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो इसके वजह से हमारा ऑक्सीजन में हमारा क्या पाया जा रहा है, नेगेटिव चार्ज पाया जा रहा है, और हमारा हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में यहाँ पर क्या मिल रहा है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन में हमें यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज पाया जा रहा है। और ये जो स्लाइट सेपरेशन है चार्जेस का, जिसके वजह से हमारा एंटायर मॉलिक्यूल का एक इलेक्ट्रिकली पोलर, इलेक्ट्रिकल पोलैरिटी वहाँ पर ही मिल रहा है हमें। तो इसलिए वाटर मॉलिक्यूल्स हमारे कैसे हैं, डायपोलर होते हैं। डायपोलर मतलब इनका दो पोल होता है, पहला एक तो पॉजिटिव, दूसरा एक तो नेगेटिव है। हम्म, अदर अगर कॉमन डायपोलर ऑब्जेक्ट्स अगर हम देखा जाए तो क्या-क्या हो जाएंगे, flash light batteries, car batteries जैसे, और बार मैग्नेट्स। और in fact a good way to visualize the polarity of water molecules is to view them as if they contain a tiny weak bar magnet. ठीक है, now interconnection of molecules, molecules का इंटरकनेक्शन। आपने कभी बार मैग्नेट के साथ एक्सपेरिमेंट किया है तो आप जानते होंगे कि उनका एक पोलैरिटी होता है जिसमें कि वो एक दूसरे को ओरिएंट कर लेते हैं रिलेटिव टू वन अनदर। हम्म, जैसे पॉजिटिव जो एंड होता है एक बार मैग्नेट का, वो दूसरे उसके नेगेटिव एंड को वो अट्रैक्ट करता है।
वैसे ही वाटर मॉलिक्यूल्स का भी पोलैरिटी होते हैं और उसके वजह से वो अपने आप को अट्रैक्ट एक दूसरे के साथ ओरिएंट कर लेते हैं relative to one another. Now in water क्या होता है हमारा, जो पॉजिटिव चार्ज है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की तरफ जो हमारा पॉजिटिव चार्ज है, हम्म, तो वो हमारा क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, इंटरेक्ट करता है हमारा नेगेटिव, नेगेटिवली चार्ज जो हमारा ऑक्सीजन के पास है। हम्म, क्या फॉर्म करने के लिए, एक हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन करने के लिए। जैसे हम एग्जाम ये डायग्राम देखिए, ये डायग्राम में देखिए तो इसमें क्या बोला है, ये हाइड्रोजन है ना और एक ऑक्सीजन यहाँ पर ही दिख रहा है, तो इसके, इसके बीच में हमारा क्या पाया जा रहा है, एक हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जा रहा है। लेकिन ये इतना हमारा स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं एज कंपेयर टू जो यहाँ पर इसके अंदर जो हमारे पाए जा रहे थे, जो कि क्या था, hydrogen hydrogen within water molecule क्या था हमारा, कोवेलेंट बॉन्ड में यहाँ पर मिल रहा था। लेकिन इसके आउटसाइड में हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में हमारे यहाँ पर क्या मिल रहा है, एक हाइड्रोजन बॉन्ड मिल रहा है, ठीक है। तो अभी हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है वो हमारा as compare to covalent bond वो उतना मजबूत नहीं होते हैं, वो वीक होते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन में फिर <clears throat> जो कि हमारा हाइड्रोजन एटम मॉलिक्यूल को उतने स्ट्रांगली होल्ड करके रख नहीं, रख नहीं सकते हैं किसमें, हाइड्रोजन बॉन्डिंग में। हम्म, तो हम ये जान गए क्या होता है किसमें क्या है। इवन दो, इवन दो देखा भी गया है कि हाइड्रोजन बॉन्ड जो हमारा वो हमारा कोवेलेंट बॉन्ड से उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, लेकिन ये इतना स्ट्रांग होते हैं कि वाटर मॉलिक्यूल जो है एक दूसरे के साथ स्टिक रहें और हमारा एग्जिबिट करें कोहेशन, कोहेजन को एग्जिबिट करें। और जो कोहेसिव प्रॉपर्टी है वाटर का वो हमारा क्या करता है, एक बीडअप करता है वैक्स सरफेस, कहाँ पर, एक फ्रेशली वैक्स्ड कार पे, जो कि हमारा शो करता है, जो कि हमारा क्या करता है, they also give water its surface tension, उसका सरफेस टेंशन भी वाटर को देते हैं। हम्म? तो उतना खास है नहीं, लेकिन एक लाइन यहाँ पर इंपॉर्टेंट एक हो जाता है बस। Water ability to form hydrogen bond cause it to have the highest surface tension of any liquid except the element mercury. तो इसमें उतना कुछ खास था नहीं, बाकी ये जो इम्पोर्टेंट था यहाँ पर ये क्या है, वो कितने यहाँ पर डिग्री होते हैं, कौन से टाइप के यहाँ पर ये बॉन्ड हमें मिलते हैं, क्या मिलते हैं, वो कौन कंपेरेटिवली कौन सा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है, क्या है, पोलैरिटी किस वजह से हमारा आता है, ये सब हम पढ़ चुके। ज्योमेट्री हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में हमारा कितना है, कितना है, 105 डिग्री है। हम्म, और यहाँ पर ये किस टाइप के यहाँ पर बॉन्ड मिल रहे हैं, वाटर मॉलिक्यूल किस टाइप से फॉर्म हो रहा है हमारा, ये सब हम अच्छे तरीके से पढ़ चुके हैं अभी। और अभी हम पढ़ना है वाटर द यूनिवर्सल सॉल्वेंट। तो इसमें है क्या हमारा कि वाटर मॉलिक्यूल सिर्फ हमारा वाटर मॉलिक्यूल के साथ ही स्टिक नहीं होते हैं, मतलब उसके साथ ही नहीं रहते हैं, लेकिन also to other polar chemical compounds. और इस दौरान हमारा होता क्या है, वाटर मॉलिक्यूल का जो अट्रैक्शन है between ions of positive opposite charges, मतलब यहाँ पर जो हमारा ऑक्सीजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन यहाँ पर जो पाया जा रहा था, हाइड्रोजन का कैसा चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज था, ऑक्सीजन का कैसा था, नेगेटिव चार्ज था। तो यहाँ पर जो ये जो चार्जेस अपोजिट चार्जेस यहाँ पर जो पाए जा रहे हैं पॉजिटिव नेगेटिव, इनका बीचेस का जो अट्रैक्शन है वो कम जाता है as much as 80 times, 80 times यहाँ पर ही कम जाता है।
ठीक है। और फिर अगर हम ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी टेबल सॉल्ट का अगर बात करें, जो कि हमारा क्या है, सोडियम क्लोराइड और एन ए सी एल, इसमें हमारा क्या होता है, <clears throat> they are consist of an array of positively charge sodium atoms. इसमें हमारा पॉजिटिव चार्ज सोडियम एटम्स, ये फिगर देखिए आप, इसमें आपको पता चलेगा कि सोडियम का कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है, और क्लोरीन का कैसा है, हमारा नेगेटिव चार्ज है। तो इन दोनों के बीच हमारा क्या हो रहा है, इन दोनों के बीच हमारा एक इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन बन रहा है, हम्म, जिससे हमारा एक आयोनिक बॉन्ड प्रोड्यूस होता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि सोडियम और क्लोराइड इस दोनों के बीच में हमारा किस टाइप का बॉन्ड है, हमारा यहाँ पर है आयोनिक बॉन्ड, ठीक है। और वहाँ पर ही हम हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच क्या बॉन्ड, क्या बॉन्ड बोल रहे थे, वाटर मॉलिक्यूल में हमारा क्या बॉन्ड था, वहाँ पर कोवलेंट बॉन्ड था, ठीक है। और फिर हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच में जो वाटर मॉलिक्यूल वाटर मॉलिक्यूल के बीच में हो रहा था, उसे हम कौन सा बॉन्ड बोल रहे थे, वो हमारा वहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड हो रहा था, ओके। फिर जब हम सॉलिड एन ए सी एल को पानी में रखते हैं तो क्या होता है, जो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन है, मतलब आयोनिक बॉन्ड जो है सोडियम और क्लोराइड के बीच में, वो हमारा 80 टाइम्स तक कम जाता है। हम्म, और इसके वजह से हमारा क्या होता है, हमारा सोडियम आयन और क्लोराइड आयन को हम इजीली से सेपरेट कर सकते हैं। और फिर जब हम आयन को सेपरेट करते हैं तो पॉज-, पॉजिटिवली चार्ज सोडियम आयन जो होता है वो हमारा नेगेटिवली एंड जो है वाटर मॉलिक्यूल का उसके पास जाके अट्रैक्ट हो जाता है। तो हमारा जो नेगेटिवली चार्ज आयन हुआ वो हमारा फिर किससे अट्रैक्ट होगा, पॉजिटिवली चार्ज जो पॉजिटिवली एंड जो है वाटर मॉलिक्यूल का उसके साथ, ओके। और फिर हमारा जो सॉल्ट है वो पानी में आके इजीली डिसॉल्व हो जाएगा। और इस प्रोसेस, जो प्रोसेस से हमारा वाटर मॉलिक्यूल हमारा कम्प्लीटली सराउंडेड आयंस, आयंस के सराउंडेड पूरा रहते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, हाइड्रेशन बोलते हैं। तो हाइड्रेशन क्या हो गया हमारा, हाइड्रा मतलब वाटर, एक्शन मतलब एक्शन मतलब एक्शन, हम्म, और प्रोसेस। हम्म, फिर क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल हमारा इंटरेक्ट करता है अदर वाटर मॉलिक्यूल के साथ या फिर अदर पोलर मॉलिक्यूल के साथ, तो वाटर जो है उसका ये प्रॉपर्टी बन जाता है कि वो नियरली एनीथिंग एवरीथिंग वो डिज़ोल्व कर सकता है। और गिवन इनफ टाइम, उन्हें टाइम इनफ टाइम मिले तो water can dissolve more substances and in greater quantity than any other known substance. कोई भी ऐसा सब्सटेंस हमारा मौजूद है उससे ज़्यादा वाटर हमारा डिज़ोल्व कर सकता है, हम्म, इन ग्रेटर क्वांटिटी, अगर उसे इनफ टाइम दिया जाए तो। इसीलिए हम वाटर को यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी बोलते हैं। ये टर्म बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट है, यूनिवर्सल सॉल्वेंट। हमारा वाटर को यूनिवर्सल सॉल्वेंट इसलिए बोलते हैं कि वो हमारा किसी भी चीज़ को, ऑलमोस्ट एनीथिंग को, एवरीथिंग को वो डिज़ोल्व कर सकता है। हम्म? और ऐसा देखा गया है कि why the ocean contain so much dissolve material, an estimated 50 quadrillion metric tons which makes sea water taste salty, hmm, of salt. मतलब हमारा ओशन में क्या है, एक डिजॉल्व मटेरियल मौजूद है जो कि मतलब 50 quadrillion metric tons of salt यहाँ पर मौजूद है, जिसकी वजह से हमारा क्या होता है, सी वाटर सॉल्टी टेस्ट करता है। हम्म? और मर्क्यूरी ही सिर्फ एक, यहाँ पर देखिए ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, मर्क्यूरी के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है कि मर्क्यूरी ही सिर्फ एक ऐसा मेटल है जो कि हमारा नॉर्मल सरफेस टेम्परेचर पे वो लिक्विड फॉर्म में मौजूद रहता है, ठीक है, इसीलिए इसे हम ओल्डर थर्मोमीटर में इसे इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आजकल के थर्मोमीटर में टुडे मर्क्यूरी थर्मोमीटर उसको हम रिप्लेस कर दिया गया है डिजिटल थर्मोमीटर के द्वारा, जिसमें किसी भी टाइप का टॉक्सिक मर्क्यूरी प्रेजेंट नहीं होता है। तो हमारा मर्क्यूरी ओल्डर थर्मोमीटर में किस लिए इस्तेमाल किया जाता था कि यही सिर्फ एक ऐसा मेटल था जो कि नॉर्मल सरफेस, सरफेस टेम्परेचर में हमारा लिक्विड फॉर्म में मौजूद रहता था। हम्म, ओके। और सोडियम, सोडियम जो वर्ड है ये भी आ सकता है मे बी जीएस क्वेश्चन में, मे बी। तो सोडियम वर्ड जो है उसको एन से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका जो लैटिन टर्म है सोडियम मतलब क्या होता है, नेट्रियम, यहाँ से आया हुआ है। ओके, और हमारा बोला गया है कि अगर वाटर इतना ही अच्छा सॉल्वेंट है तो वो ऑयल को डिसॉल्व क्यों नहीं कर लेता है पानी में। हम्म, जैसे कि आप जानते हैं, as you might have guessed, the chemical structure of oil is remarkably non polar. तो केमिकल स्ट्रक्चर ऑयल का क्या है, वो नॉन पोलर है और उसका कोई भी पॉजिटिव और नेगेटिव एंड नहीं होता है, जिसके वजह से वो पोलर वाटर मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट कर सके। हम्म, इसीलिए वजह से हमारा पानी में ऑयल डिसॉल्व नहीं हो पाता है। ओके फाइन, समझ में आ गया। अभी पढ़ेंगे हम इसके बारे में, ये सब, ये सब तो हम पढ़ चुके हैं ना। हाँ, ये हाइड्रेटेड क्लोराइड है। ओके, हम्म, हम पढ़ते हैं अभी what, what important physical property does water possesses. हाँ, इससे पहले हम कुछ और चीज़ जानेंगे, कुछ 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 छोटा मोटा चीज़ बचा हुआ है उसे मैं एक दो बता देता हूँ आपको। जैसे कि वाटर मॉलिक्यूल, वाटर मॉलिक्यूल का जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम कौन सा स्ट्रक्चर बोलते हैं, क्या स्ट्रक्चर बोलते हैं, नाम है इसका डाइपोल स्ट्रक्चर हम इसे बोलते हैं, ठीक है। डाइपोल स्ट्रक्चर, दो पोल यहाँ पर है, पोलैरिटी वहाँ पर शो कर रहा है ना, इसीलिए इसको हम डाइपोल स्ट्रक्चर ही बोलते हैं। याद रखिएगा कि वाटर मॉलिक्यूल को हम क्या बोलते हैं, डाइपोल स्ट्रक्चर। और यहाँ पर दिया हुआ है it has been discovered that sub atomic particle जो होते हैं हमारा वो कॉम्पोज रहते हैं variety of even smaller particle जैसे कि क्वार्क्स, लेप्टॉन्स और बोसोन्स। ये क्वार्क्स के बारे में आपको बहुत अच्छे से बताऊंगा कि कहाँ पर क्या होता है, ये सब आगे में बहुत हमारा आएगा। हम्म? और फिर हमारा ice molecule lacks hydrogen bonding. Ice molecule हमारा फ्लोट क्यों करता है और ऐसा क्यों होता है, वो इसका अगर डेफिनेशन अगर आपको जानना है तो लिख लिया आप कि Ice molecule lacks hydrogen bonding, ठीक है, ice molecule lacks hydrogen bonding और इसमें and possesses open crystal framework which leads to low density of ice as compared to its liquid counterpart. Okay, आ गया समझ में? हम्म, हमारा ये हो गया। फिर मैक्सिमम डेंसिटी वाटर का हमारा कितना होता है? 3.98 डिग्री सेल्सियस। ये सब आगे हम पढ़ेंगे ही, लेकिन मैं फिर आपको फिर भी छोटा पॉइंट में बता देता हूँ कि ये सब हमारा इंपॉर्टेंट यहाँ तक हो जाता है। हम्म, बाकी इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, जितना बताया हूँ बस उतना ही बहुत इनफ है। हम्म, अगर आप इसे पढ़ रहे हैं पूरा लगातार शुरू से देख रहे हैं ना, तो कुछ भी टेंशन नहीं, सब क्वेश्चन इसी में से ही आएगा अगर आया तो। हम्म, सब क्वेश्चन इसी में से बनने वाला है। फिर आगे पढ़ते हैं अभी हम what important physical property does water possesses. Water का इंपॉर्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टी अगर देखा जाए तो हमारा उसमें क्या क्या आ जाएंगे, उसमें हमारा थर्मल प्रॉपर्टीज़ आ जाएगा। हम्म, थर्मल प्रॉपर्टी में जैसे हमारा क्या हो जाएगा कि वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट क्या है, उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, उसका हीटिंग कैपेसिटी क्या है, उसका लेटेंट हीट्स कैसा है, हम्म, और how water thermal contraction affects its density. Hmm, water का थर्मल कंट्रैक्शन जो हो रहा है उसके वजह से उसके डेंसिटी पे क्या फ़र्क पड़ रहा है हमारा। तो वाटर का थर्मल प्रॉपर्टीज़, वाटर हमारे अर्थ पे एग्जिस्ट करते हैं एज ए सॉलिड, लिक्विड और गैस के फॉर्म में, और उसका एबिलिटी रहता है कि हमारा स्टोर कर सकता है या रिलीज कर सकता है बहुत ही ग्रेट अमाउंट हीट, हम्म, हीट गर्मी, ठीक है, हीट को एब्जॉर्ब कर सकता है, उसको रिलीज कर सकता है। तो वाटर का ऐसे प्रॉपर्टीज़ हमारा होते हैं। तो वाटर का जो थर्मल प्रॉपर्टी है वो इन्फ्लुएंस करता है क्या, हमारा वर्ल्ड हीट बजट। ये हीट बजट के बारे में भी आगे हम पढ़ेंगे, वो शायद से क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ेंगे, ठीक है। और ये हमारा part responsible for the development of tropical cyclones, और इसी की वजह से हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं, वर्ल्ड वाइड विंड बेल्ट्स यहाँ पर ही पाए जाते हैं, और ओशन सरफेस करंट, इसी सब के द्वारा हमारा होते हैं। क्या, क्योंकि वाटर थर्मल प्रॉपर्टी हमारा इन्फ्लुएंस करता है किसको, वर्ल्ड हीट बजट को, और इसी की वजह से हमारा tropical cyclones, world wide wind belts और ओशन सरफेस करंट्स पाए जाते हैं। अभी now heat temperature and changes of state. Matter around us is usually in one of the three common states. Hmm?
कौन कौन सा? सॉलिड, लिक्विड या फिर gas. What must happen to change the state of a compound? क्या इसमें चेंज आएगा कि उसका स्टेट चेंज हो जाए, किसका? कंपाउंड का। हमारा कंपाउंड का स्टेट चेंज हो जाए, मतलब सॉलिड से लिक्विड में चेंज हो जाए, लिक्विड से गैस में चेंज हो जाए, तो ऐसा उसमें क्या क्या चेंजेस आते हैं। हमारा जो अट्रैक्टिव फोर्स है बिटवीन मॉलिक्यूल्स और आयंस एक सब्सटेंस में, वो ओवरकम कब होगा? If the state of a substance हमारा चेंज हो जाएगा सॉलिड से लिक्विड में या फिर लिक्विड टू गैस। और यही जो अट्रैक्टिव फोर्स है इसमें हमारा क्या क्या इंक्लूड हो रहा है? इसमें हमारा हाइड्रोजन बॉन्ड और वैन डर वाल फोर्सेस इंक्लूड होते हैं। और जो हमारे वैन डर वाल फोर्सेस है उन्हें नाम किस पे दिया गया, डिनोट किस पे किया गया? हमारे एक डच फिजिसिस्ट थे जो कि जोहान, जोहान्स डाइडरिक वैन डर वाल्स थे, उन पे ये किया गया है। तो वो क्या होते हैं? Van der Waals forces are relatively weak interactions होते हैं, जो कि हमारा सिग्निफिकेंट कब हो जाते हैं, कब? जब हमारा मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज रहते हैं, जैसे कि सॉलिड और लिक्विड स्टेट में पाए जाते हैं, लेकिन वही मॉलिक्यूल्स हमारा एक दूसरे के बहुत ही क्लोज गैसियस स्टेट में नहीं पाए जाते हैं। हमारा एनर्जी यहाँ पर ही ऐड होना चाहिए, कहाँ पर? मॉलिक्यूल्स और आयंस में, जिसके वजह से क्या होगा, वो इतना फास्ट इनफ होगा कि इस टाइप के अट्रैक्शन को वो ओवरकम कर सकता है। तो किस टाइप का एनर्जी हमारा इस मैटर का स्टेट को चेंज कर सकता है? What form of energy changes the state of matter. अगर वेरी सिंपली देखा जाए तो हमारा ऐड करना या रिमूव करना हीट को, उसके वजह से हमारा एक सब्सटेंस का स्टेट ऑफ मैटर चेंज होता है। अगर हम ही ऐड कर रहे हैं हीट या फिर रिमूव कर रहे हैं, समझ में आया? तो now adding heat to ice cubes, अगर हम आइस क्यूब्स में ही हीट को ऐड करते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारा आइस क्यूब्स मेल्ट्स हो जाते हैं। और फिर अगर हम वहाँ से हीट को रिमूव कर लें तो वही हमारा क्या होगा, आइस वहाँ पर ही फॉर्म हो जाएगा वाटर में <coughs> वाटर से। तो before proceeding let's clarify the difference between heat and temperature. Okay, तो हीट और टेम्परेचर का भी डिफरेंस अभी पढ़ेंगे हम। तो हीट हमारा क्या होता है, तो हीट क्या है, ये amount of energy transform from one body to another due to difference in temperature. इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो हमारा हीट जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है किससे, एवरेज काइनेटिक एनर्जी से of the molecules in a body. For example अगर देखा जाए तो वाटर हमारा एग्जिस्ट कर सकता है सॉलिड स्टेट में, लिक्विड स्टेट में या फिर गैस स्टेट में, डिपेंड करता है कि क्या अमाउंट का हीट वहाँ पर ही ऐड किया गया है। तो हीट हमारा जनरेट कब होता है, कंबशन के द्वारा। कंबशन क्या है, एक केमिकल रिएक्शन जो हमारा कॉमनली अकर करता है एक जलाने के दौरान। हम्म, कुछ भी हम जलाते हैं तो उसके दौरान हमारा जो केमिकल रिएक्शन वहाँ पर अकर करता है। तो क्या बोला मैं कि हीट हमारा जनरेट करता है कंबशन के द्वारा थ्रू अदर केमिकल रिएक्शंस, जैसे फ्रिक्शन, और from radioactivity it can be transform by conduction, by convection और बाय रेडिएशन। और फिर ये इतना तो इम्पोर्टेंट है नहीं, लेकिन हाँ, एक कैलोरी, ये जो कैलोरी है ना, कैलोरी क्या होता है, एक हमारा हीट होता है, हीट का फॉर्म है। तो एक कैलोरी को डेफिनेशन अगर पूछा जाए कि ये कैलोरी क्या होता है, तो ये हमारा क्या है, a amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water by 1 degree centigrade. समझ में आया? कैलोरी का डेफिनेशन का मतलब क्या हो गया कि कितना अमाउंट, सपोज हम 1 ग्राम पानी लेते हैं तो उसमें हम कितना अमाउंट का हीट उसमें डालेंगे ताकि वो 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक उसका टेम्परेचर राइज कर जाए, उसी को हम क्या बोलते हैं, 1 कैलोरी, डेट इज कैलोरी। ठीक है, तो जो फैमिलियर वर्ड कैलोरी है वो हमारा use to measure the energy contents of food, food में कितना एनर्जी है वो हमारा क्या होता है, एक्चुअली किलो कैलोरी, वहाँ पर किलो कैलोरी में उसे मापा जाता है। Although the metric unit for thermal energy is the joule, calorie are directly tied to some of the water thermal property as well we discuss in the next section. Okay fine. तो अभी हम इसमें एक चीज़ और पढ़ते हैं, जैसे कि हम जानते हैं कि वाटर कितने वा-, ये कितना स्टेट पाया जाता है, स्टेट ऑफ मैटर हमारा कितना है, अभी तक हम जानते होंगे, बहुत ही कम लोग इसे जानते होंगे। पहला स्टेट ऑफ मैटर कितना है, सॉलिड, लिक्विड या गैस, इतना तीन ही जानते हैं। लेकिन नहीं, यहाँ पर एक और होता है जो कि हमारा क्या हो जाता है, प्लाज्मा। हम्म, ठीक है, क्या तो हमारा 4 स्टेट ऑफ मैटर हो गया, क्या क्या, सॉलिड, लिक्विड, गैस और प्लाज्मा। यहाँ पर देखिए वो लिखा हुआ है। तो plasma is widely recognise the fourth state of matter distinct from solid, liquid and normal gases. तो प्लाज्मा एक गैसियस सब्सटेंस है जिसमें एटम जो होता है वो आयोनाइज्ड हो जाता है, that is to say stripped of electrons, electrons stripped out हो जाते हैं। Now plasma TV television screen जो होते हैं उनका एडवांटेज क्या होता है, take advantage of the fact that plasma strongly influenced by electric currents. हम्म, और 1 ग्राम ऑफ वाटर, हम्म, जो कि कितना होता है, 0.035 आउंस जो होते हैं, तो उतना वाटर जो होता है वो किसके बराबर होता है, is equal to 10 drops, 10 drop के बराबर होते हैं। ओके, नाउ अभी हम मूव करते हैं यहाँ पर कि किस तरीके से देखिए यहाँ पर ये चेंज हमारा हो रहा है। ये सॉलिड फॉर्म है, सॉलिड से हमारा गैस फॉर्म में किस तरीके से कन्वर्ट हो रहा है, फिर लिक्विड से सॉलिड में कैसे कन्वर्ट हो रहा है, फिर सॉलिड से लिक्विड में कैसे कन्वर्ट हो रहा है। तो यहाँ पर ही सब प्रोसेस यहाँ पर बताया हुआ है, तो इसको हम पढ़ते हैं अभी। तो सॉलिड से लिक्विड कन्वर्ट होने के लिए हमारा यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑब्वियसली मेल्ट होगा, ज़्यादा अमाउंट का यहाँ पर हीट ऐड होगा, तो हमारा आइस जो है वो लिक्विड में इजीली कन्वर्ट हो जाएगा। नाउ लिक्विड हमारा जो वाटर स्टेट में है अभी, उसको हम जब फ्रीज करेंगे तो वो सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि आइस फॉर्म में होगा। और ऑब्वियसली आइस जो होगा वो हमारा लेस टेंस होगा इससे, हम्म, तो वो इसीलिए इसमें फ्लोट करता है, क्योंकि आइस जो है वो एक्सपांड हो जाता है फ्रीज होने के टाइम पे। हम इसको पहले ही पढ़ चुके हैं। और अभी हमारा सॉलिड जो है वो डायरेक्टली गैस में कैसे कन्वर्ट होगा, कौन से प्रोसेस से, वो होता है हमारा सब्लिमेशन प्रोसेस से हमारा सॉलिड डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होगा। और फिर हमारा गैस जो है वो सॉलिड में डायरेक्टली कन्वर्ट कैसे होगा, बाय डिपोजिशन, डिपोजिशन प्रोसेस से। ओके, अभी हमारा गैस जो है वो लिक्विड में कैसे कन्वर्ट होगा, बाय कंडेंसेशन प्रोसेसेस। और फिर लिक्विड जो है वो हमारा गैस में कैसे कन्वर्ट होगा, by vaporisation processes, that is evaporation या फिर बॉइलिंग। ओके फाइन, अभी हम पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो हमारा यहाँ पर आ जाता है टेम्परेचर। नाउ टेम्परेचर, तो टेम्परेचर हमारा क्या है, ये डायरेक्ट मेज़र है of the average kinetic energy of the molecule, जिससे हमारा सब्सटेंस बनता है। तो temperature is the direct measure of the average kinetic energy of the molecule that make up a substance. तो जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा हमारा उतना ही ज़्यादा सब, उतना ही, उतना मतलब सब्सटेंस का उतना ही ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगा। तो हमें क्या पता चला कि जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना ही ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगा, और फिर जितना कम टेम्परेचर होगा उतना ही कम काइनेटिक एनर्जी होगा। हम्म? नाउ टेम्परेचर चेंज कब होता है, जब उसमें हम हीट ऐड करते हैं या फिर उसमें से हीट बाहर निकालते हैं, रिमूव करते हैं या फिर ऐड करते हैं, तभी हमारा उसमें टेम्परेचर चेंजेस पाया जाता है एक सब्सटेंस में। और टेम्परेचर को हम यूजुअली किसमें मेजर करते हैं, डिग्री सेल्सियस या फिर डिग्री फ़ारेनहाइट में। ओके, और यहाँ पर ही आप देख सकते हैं फिगर 5.5 में क्या बताया हुआ था, तो इसे हम अच्छे से पढ़ चुके हैं क्या है क्या नहीं, तो इसे हम आगे नहीं देखेंगे। हम्म, <clears throat> और फिर ये सब हम पढ़ चुके हैं ना, हाँ ये सब भी हो चुका है। और हाँ एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको सबसे बताना भूल गया था, एक मिनट। हाँ यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर देखिए कि सोडियम एक क्या है और क्लोरीन क्या है, तो यह पूछा जा सकता है, तो लिख लीजिए सोडियम हमारा एक हाईली रिएक्टिव मेटल है, हाईली रिएक्टिव मेटल है, और हमारा क्लोरीन जो है वो क्या है, क्लोरीन हमारा एक टॉक्सिक नर्व गैस है, अ टॉक्सिक नर्व गैस, हम्म, यहाँ पर ही दिया हुआ है, जो कि produces cubes of harmless table salt. That is why most, that is what most people find amazing about chemistry. Okay fine. और एक चीज़ यहाँ पर, एक वाटर मॉलिक्यूल का has a band in its geometry, उसके ज्योमेट्री में उसका बैंड होता है कहाँ पर, with the two hydrogen atoms on the same side of the oxygen atom. और यही प्रॉपर्टी हमारा बताता है कि वाटर का पोलैरिटी क्या है, उसी से हमें वाटर का पोलैरिटी पता चलता है और उसका हाइड्रोजन बॉन्ड का, हाइड्रोजन बॉन्ड का एबिलिटी।
किसके वजह से? हमारा जो ही बैंड हो रहा है ना, बैंड स्ट्रक्चर जो ऐसी की वजह से, हम्म, ये पढ़ चुके हैं अच्छे से। और बाकी आपको अगर देखना है एनिमेशन फॉर्म में आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा पानी में सॉल्ट कैसे इजीली डिजोल्व होता है और फिर किस वे में, और यहाँ पर ही फिर दिया है किस तरीके से चेंजेस ऑफ वाटर का फेज का चेंजेस हो रहा है, एनिमेशन फॉर्म में आप देख सकते हैं। <clears throat> तो वाटर का फ्रीजिंग और बॉइलिंग पॉइंट के बारे में भी अच्छे से पढ़ेंगे। तो एक इनफ हीट एनर्जी जब हम ऐड करते हैं सॉलिड में, हम्म, क्या कर रहे हैं, एक इनफ हीट एनर्जी हम कहाँ पर ऐड कर रहे हैं, सॉलिड में, तो वो क्या हो जा रहा है, हमारे लिक्विड में मेल्ट हो जा रहा है। नाउ मेल्टिंग पॉइंट हम किसे बोलेंगे, जिस टेम्परेचर में हमारा मेल्टिंग अकर होगा उस सब्सटेंस को is the substance melting point. अगर एक सब्सटेंस है, अगर उसको हम मेल्ट कर रहे हैं तो जहाँ पर वो मेल्ट होना स्टार्ट हो रहा है तो उसका वो मेल्टिंग पॉइंट हो जाएगा। वैसे ही वाटर का मेल्टिंग पॉइंट देखा जाए तो कितना है हमारा, जीरो डिग्री सेल्सियस। ओके, वाटर का मेल्टिंग पॉइंट कितना है, जीरो डिग्री सेल्सियस। वैसा ही वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना है हमारा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। ठीक है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना है हमारा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो अगर इनफ हीट एनर्जी ऐड किया जाता है या फिर रिमूव किया जाता है लिक्विड से तो वो क्या हो जाता है, सॉलिड में चेंज हो जाता है या फिर लिक्विड में चेंज हो जाता है। तो जिस टेम्परेचर में, the temperature at which freezing occurs in the substance, उसे हम फ्रीजिंग पॉइंट बोलते हैं। जिस टेम्परेचर में एक सब्सटेंस का फ्रीजिंग पॉइंट आएगा, जैसे एक सब्सटेंस को हम फ्रीज कर रहे हैं, ठीक है, तो मतलब टेम्परेचर दे रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं, तो फ्रीज हो रहा है, तो उसको हम उसको फ्रीजिंग पॉइंट बोलेंगे, जो कि हमारा same temperature which is the same temperature as the melting point. अगर प्योर वाटर का बात किया जाए, हाँ यहाँ पर भी है, तो ये प्योर वाटर होगा नहीं होगा उस पर भी डिपेंड करता है। तो प्योर वाटर का बात किया जाए तो मेल्टिंग और freezing occur at zero degree Celsius. तो मेल्टिंग और फ्रीजिंग पॉइंट प्योर वाटर का हमारा क्या है, जीरो डिग्री सेल्सियस, जो कि अगर फ़ारेनहाइट फ़ारेनहाइट में बात करें तो वो कितना हो जाएगा, थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट, और डिग्री सेल्सियस में जीरो डिग्री सेल्सियस। क्या चीज़, मेल्टिंग और हमारा फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, नाउ अगर हम इनफ हीट एनर्जी ऐड करते हैं लिक्विड में, हम्म, तो वो क्या हो जाएगा, गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। इनफ हीट एनर्जी किसमें ऐड कर रहे हैं, लिक्विड में। लिक्विड मतलब पानी। पानी में अगर हम हीट एनर्जी ज़्यादा अमाउंट का देंगे तो उससे क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली वो गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जिस टेम्परेचर में हमारा बॉइलिंग अकर करेगा एक सब्सटेंस में, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसका बॉइलिंग पॉइंट। अगर इनफ हीट एनर्जी ऐड किया जा रहा है, हम्म, मतलब रिमूव किया जा रहा है किससे, गैस से, तो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो जिस हाईएस्ट टेम्परेचर में हमारा कंडेंसेशन अकर होगा एक सब्सटेंस में, उसे हम कंडेंसेशन पॉइंट बोलेंगे, जो कि हमारा सेम होता है as the temperature the boiling point. Okay, तो फॉर प्योर वाटर बॉइलिंग और condensation occur at hundred degree Celsius. Okay, Now both the freezing और boiling point of water are unusually high compare to those of similar chemical substances. जैसे कि यहाँ पर फिगर में यहाँ पर दिखाया गया है, तो इतना तो इसमें है नहीं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। फिर अभी हम आगे बढ़ते हैं। अगर हम देखें तो अगर हमारा वाटर फॉलो करता है other chemical compound with molecules of similar masses, मतलब वाटर का जैसा मास है वैसा ही अगर किसी और का मास है और उस केमिकल कंपाउंड का पैटर्न को अगर फॉलो करता है तो हमारा ये देखा जाता है कि तब हमारा वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता, माइनस नाइन्टी डिग्री सेल्सियस होता, और सॉरी मेल्टिंग पॉइंट, और फिर बॉइलिंग पॉइंट कितना होता, माइनस सिक्सटी एट डिग्री सेल्सियस। लेकिन ऐसा नहीं है, हमारा वाटर का जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट कितना है, जीरो डिग्री सेल्सियस और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रिस्पेक्टिवली। क्यों? क्योंकि एडिशनल हीट एनर्जी रिक्वायर्ड होता है to overcome its hydrogen bond और वैन डर वाल फोर्सेस। अगर thus if not for the unusual geometry and resulting polarity of the water molecule, तो जितने भी हमारे अर्थ पे पानी है वो बॉइल्ड अवे हो जाते, हम्म, मतलब इवापोरेट हो गए रहते, और हमारा जैसे कि हम जानते हैं वहाँ पर हमारा फिर लाइफ एग्जिस्ट ही नहीं करता। समझ में आ गया ना? तो वाटर का हीट कैपेसिटी और स्पेसिफिक हीट, तो पहले हम जानते हैं कि हीट कैपेसिटी क्या होता है। हीट कैपेसिटी क्या है, ये कितना अमाउंट का हीट एनर्जी उसमें दरकार हो रहा है हमारा कि हमारा सब्सटेंस का टेम्परेचर है वो वन डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाए। कि सपोज हमारा एक सब्सटेंस है तो उसमें कितना अमाउंट का हीट एनर्जी उसको दरकार होगा कि उसका टेम्परेचर जो है वन डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाए, वही हमारा क्या हो रहा है, हीट कैपेसिटी। तो अगर इंग्लिश में पढ़ा जाए तो हीट कैपेसिटी क्या है, amount of energy, amount of heat energy required to raise the temperature of a substance by one degree centigrade. तो जो सब्सटेंस का हमारा हाई हीट कैपेसिटी होता है वो हमारा एब्जॉर्ब कर सकते हैं large quantity of heat with only a small change in temperature. मतलब थोड़ा सा भी टेम्परेचर में चेंज होने से वो लार्ज अमाउंट ऑफ हीट जो है वो उसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं अगर हमारा एक सब्सटेंस का हाई हीट कैपेसिटी हुआ तो। और वहीं कन्वर्सली देखा जाए तो सब्सटेंस हमारा that change temperature rapidly when heat is applied such as oils और metals have lower heat capacity. उनका लोअर हीट कैपेसिटी होता है किसका, ऑयल्स और मेटल्स का, हो गया। तो heat capacity per unit mass of body को हम स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी और सिंपली स्पेसिफिक हीट बोलते हैं, ठीक है। स्पेसिफिक हीट जो कि हमारा used to more directly compare the heat capacity of substances. अब इसके बारे में ठीक से पढ़ेंगे हम। हीट हमारा क्या हो जाता है अच्छे से इसका डेफिनेशन अगर देखा जाए तो अमाउंट ऑफ हीट लिखिए, Amount of heat required to increase one degree Celsius of a particular substance, तो उसे हम क्या बोलते हैं, हमारा स्पेसिफिक हीट। और फिर जो थर्मल प्रॉपर्टी है वाटर का, हम्म, वो रिवील क्या करता है कि वाटर का सबसे ज़्यादा, प्योर वाटर का, हम्म, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्पेसिफिक हीट होता है और सबसे कम किसका होता है, मर्क्यूरी का, जो कि हमारा लिक्विड स्टेट में है। हम्म, तो वाटर का जो स्पेसिफिक हीट होता है वो कितना होता है, वन पॉइंट ओ, मतलब वन पॉइंट जीरो, ठीक है, वन होता है। और मर्क्यूरी का हमारा जीरो पॉइंट जीरो थ्री होता है। ये सब याद रखिएगा आप। हम्म, और फिर जिसका मतलब होता है कि in order to one degree Celsius temperature मतलब राइज करने के लिए, हम्म, एक डिग्री सेल्सियस वाटर का टेम्परेचर को राइज करने के लिए हमें रिक्वायर्ड होता है maximum amount of heat as compare to any other substance. जितने भी अदर सब्सटेंस हैं उनसे ज़्यादा अमाउंट का हीट हमारा रिक्वायर्ड होता है हमारा वाटर का एक डिग्री सेल्सियस को टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए। तो हमारा जब equal amount of heat supply किया जाता है वाटर बॉडी में, हम्म, और लैंड में, सपोज ये लैंड है, हम्म, और हमारा ये क्या है, वाटर बॉडी है, सपोज ओशन ओशन है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जब हम इक्वल अमाउंट का हीट इसमें अगर ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है, तो होता क्या है, हाईएस्ट स्पेसिफिक हीट होने के वजह से वाटर में, हम्म, वो उसमें उतना ज़्यादा चेंजेस आता नहीं है, हम्म, उसमें उतना कम चेंजेस आता है। लेकिन वही लैंड में क्या होता है, वहाँ पर ही बहुत ज़्यादा अमाउंट का वेरिएशन हमें देखने मिलता है, मतलब टेम्परेचर वहाँ जल्दी ही रैपिडली चेंज हो जाता है। तो इसलिए बोला गया है because of lower specific heat land will heat five times more than sea in day and in night it will cool five times more rapidly than the ocean. समझ में आया? और लिख लीजिए वरना, because of lower specific heat, lower specific heat के वजह से हमारा लैंड जो है will get heat, heat five times more speed, five times more in speed than sea, sea मतलब वाटर बॉडी से। और फिर अगर रात का बात करें तो हमारा it will cool five times more rapidly than ocean, ठीक है। तो लैंड दिन में बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, लैंड पार्ट हमारा फाइव टाइम्स मोर रैपिडली ठंडा होगा एज ओशन के कंपैरिजन में। आगे समझ में? और इन सिंपल लैंग्वेज अगर बोला जाए तो कॉन्टिनेंट और लैंड पार्ट जो होते हैं वो heat up very fast when heat is supplied to and cools very rapidly when heat is removed.
ठीक है, तो इसीलिए कॉन्टिनेंट पार्ट में हमारा रैपिड टेम्परेचर वेरिएशंस पाए जाते हैं और हमारा ओशन में बहुत ही रेयरली सीवियर, मतलब बहुत ही कम टेम्परेचर वेरिएशंस मिलते हैं ओशन के पास कोस्टल एरिया में। समझ आया कि पहला जो क्वेश्चन हमारा था तो यहाँ पर ही सॉल्व हो गया हमारा। इसमें आप पढ़ लीजिए कि इसमें क्या क्या है। पहला हमारा प्योर वाटर का स्पेसिफिक हीट कितना है हमारा, एक मिनट इसको मैं साफ़ कर देता हूँ पहले। तो वाटर का हमारा स्पेसिफिक हीट कितना हो गया 1.0, ठीक है। और बाकी वेट मड का हमारा कितना हो गया, वेट मड का हमारा हो जाता है 0.60 और आइस का 0.50, ना ऑयल का 0.48, फिर एयर और ड्राई सी, हम्म, तो हमारा इसका कितना होता है 0.24, टेबल सॉल्ट का जो एन ए सी एल है उसका कितना 0.21। और अभी हम पढ़े थे, थोड़ा इसको रिवाइज कर लेते हैं। एन ए, एन ए क्या था, ये सोडियम रिएक्टिव मेटल एक था, और क्लोरीन क्या था, एक टॉक्सिक नर्व गैस, इसको याद है, पढ़ लीजिए अच्छे से। और फिर क्वार्ट्ज सैंड का स्पेसिफिक कितना है, स्पेसिफिक हीट हमारे 0.19, वैसे ही ग्रेनाइट का सेम होता है किसके साथ, क्वार्ट्ज सैंड के साथ, ये कॉम्पेरेटिव भी आ सकता है, ठीक है। ग्रेनाइट और क्वार्ट्ज सैंड का देखिए यहाँ पर स्पेसिफिक हीट जो है वो सेम है, याद रखिएगा। फिर आयरन का हमारा 0.11 है, फिर कॉपर का 0.09, मर्क्यूरी का हमारा फिर 0.03। तो इससे हमें क्या पता चला, ये देखिएगा, इस ध्यान इस पर दीजिएगा कि आयरन, हम्म, आयरन का कंपैरिजन मेनली आ जाता है, किससे क्या ज़्यादा है कि कम है क्या है, तो वो मेनली सब आता है। तो यहाँ तक हम अपना कंप्लीट कर लिए और अभी हम देखते हैं कि हम पहले तो क्वेश्चन दिमाग में आपका आता ही होगा, हम्म, कि वाटर का स्पेसिफिक हीट मतलब हाई हीट कैपेसिटी इतना क्यों होता है, क्योंकि उसका एक रीज़न है, क्योंकि because it takes more energy to increase the kinetic energy of hydrogen bonded water molecules than it does for substances in which the dominant intermolecular interaction is the much weak, weaker van der Waals forces। जिसकी वजह से क्या होता है, वाटर हमारा गेन या लूज करता है much more heat than other common substances while undergoing an equal temperature change। फिर इन एडिशन देखा जाए हमारा वाटर रेसिस्ट कर सकता है किसी भी टेम्परेचर का चेंज को, हम्म, कितना भी टेम्परेचर जो उसको रेसिस्ट कर सकता है। जैसे कि हमारा एज मैं observe when heating a large pot of water, जब हम एक लार्ज पॉट ऑफ वाटर को हीट करते हैं तो वैसे उस टाइम पे हमें पता चल, पता चलता है कि जब हम एक पॉट में हम हीट अप्लाई करते हैं जो कि मेटल से बना हुआ है तो that has a low heat capacity, उसका लो हीट कैपेसिटी होता है, जबकि the hot the pot heat up heat up quickly, जल्दी हीट हो जाता है। वैसा ही the water inside the pot, जो हमारा पॉट के अंदर जो वाटर है उसको ज़्यादा टाइम लगता है हीट अप होने के लिए। मतलब जैसे वही बात बोला गया है, जैसे एक डेगची, मतलब एक डेगची में अगर हम पानी भरे हुए हैं तो वो हमारा डेगची जो होता है, जो हमारा पॉट सपोज है, हम्म, तो वो एज कंपेरेटिवली वाटर जल्दी गर्म हो जाता है। जैसे कि हम कभी भी देखे हुए अपने निजी लाइफ में भी देखते ही हैं, ऐसे गैस पे आप चूल्हा चढ़ाइएगा कुछ भी तो वो कढ़ाई जो होता है हमारा कुछ भी वो ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाता है, उसके अंदर जो सामान पानी ऐसे सपोज होता है उससे जल्दी, तो वही हमारा हो गया। हम्म, तो making the water boil takes even more heat. अगर हमें वाटर बॉयल करना है तो उन्हें और ज़्यादा हीट का दरकार होगा, क्योंकि उस टाइम ऑल हाइड्रोजन बॉन्ड हमारा टूटना चाहता है, ठीक है, जितने भी हाइड्रोजन बॉन्ड वाटर मॉलिक्यूल के हैं वो सारा टूटना चाहता है, और फिर जब टूटेगा तभी तो हमारा वाटर बॉयल होगा, तो इसी वजह से उन्हें और ज़्यादा हीट कैपेसिटी दरकार होता है उसे बॉयल करने के लिए। तो और एक बात है कि जो एक्सेप्शनल कैपेसिटी है वाटर का to absorb large quantity of heat, ये हमारा एक्सप्लेन करता है कि why water is used in home heating, industrial और automobile cooling systems and home cooking applications, ठीक है। तो इसमें मेनली हमारा क्या इंपॉर्टेंट हो गया, स्पेसिफिक हीट का हमारा डेफिनेशन इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्पेसिफिक हीट का एक कंपैरिजन मिलने आता है हमारा, ठीक है, आयरन के साथ। फिर वा-, प्योर वाटर का हमारा स्पेसिफिक हीट कितना होता है, स्पेसिफिक हीट को हम बढ़ा कैसे सकते हैं, स्पेसिफिक हीट में ये सब क्या होता है, वही सब हमारा इसमें आता है मेनली। अभी हम पढ़ते हैं वाटर लेटेंट हीट्स। लेटेंट मतलब क्या होता है, हमारा हिडन होता है, तो वाटर का हिडन हीट। तो इसका क्या मतलब हुआ, जब हमारा वाटर का स्टेट चेंज होता है, जैसे कि जब हमारा आइस मेल्ट होता है या फिर वाटर फ्रीजेस होते हैं, या फिर हमारा जब वाटर बॉयल होता है या फिर हमारा वाटर वेपर कंडेंस होता है, तो उस दौरान <clears throat> एक लार्ज अमाउंट ऑफ हीट जो है वो एब्जॉर्ब होता है या फिर रिलीज होता है, ठीक है। तो उस दौरान क्या होता है, हमारा एक large amount of heat absorb होगा या फिर रिलीज होगा, जिसके द्वारा हमारा फिर वाटर हमारा बॉयल होगा या फिर कंडेंस होगा या फिर हमारा आइस मेल्ट होगा या फिर वाटर फ्रीज होगा। तो जो अमाउंट का हमारा हीट जो है वो एब्जॉर्ब और रिलीज हो रहा है due to water's high latent heat, तो उसी वजह से क्या होता है, and is closely related to water unusually high heat capacity. समझ में आ गया। वैसा ही <clears throat> जब हमारा स्किन से वाटर जो है इवापोरेट होता है तो हमारे बॉडी को ठंडा कर देता है बाय एब्जॉर्बिंग हीट। और अगर कन्वर्सली भी देखा जाए तो if you ever been scalded by water vapour steam, ठीक है, तो हमें क्या पता चलेगा कि स्टीम हमारा रिलीज करता है enormous amount of latent heat, जिसकी वजह से when it condenses to liquid, ठीक है। ये हमारा टेबल ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये जो डायग्राम जो दिया हुआ है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से पढ़ेंगे। तो अभी हम पढ़ते हैं फिर, लेकिन ये दिया हुआ है लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग। अगर हम बात करें लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग में, तो इसमें हमारा जो फिगर दिया हुआ है 5.8, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये हमारा क्या शो कर रहा है कि हाउ लेटेंट हीट, हमारा लेटेंट मतलब हिडन हीट जो है हमारा किस तरीके से अमाउंट ऑफ एनर्जी को अफेक्ट कर रहा है, जो कि हमारा नीडेड है वाटर का टेम्परेचर को इंक्रीज करने के लिए या फिर वाटर का स्टेट को चेंज करने के लिए। अगर हम बिगिन करें with 1 gram of ice, वन ग्राम ऑफ आइस यहाँ पर सपोज हम लें with lower left, lower left यहाँ पर है, ठीक है, तो वहाँ पर ही क्या हो रहा है, और उसमें ट्वेंटी कैलोरी ऑफ हीट उसमें अगर हम दें तो बीस कैलोरी अगर हीट उसमें दें तो क्या हो जाएगा, उसका टेम्परेचर राइज कर जाएगा बाय फोर्टी डिग्री सेल्सियस। देख रहे हैं जैसे हम माइनस फोर्टी डिग्री से लेके ये जीरो डिग्री सेल्सियस, तो इसके बीच में कितना हो गया, फोर्टी डिग्री सेल्सियस का इसमें चेंजेस आया। कब, जब इसमें हम ट्वेंटी कैलोरी ऑफ हीट उसमें दिए, किसमें, वन ग्राम ऑफ आइस में। तो क्या बोला मैं कि वन ग्राम ऑफ आइस में जब हम ट्वेंटी कैलोरी ऑफ हीट देंगे तो उसका जो टेम्परेचर है आइस का कितना डिग्री राइज कर जाएगा, फोर्टी डिग्री सेल्सियस, जो कि राइज कर गया है हमारा माइनस फोर्टी से लेके जीरो डिग्री सेल्सियस तक। और इसे हम देख सकते हैं point A on the graph. यहाँ पर ये सब दिया हुआ है, इसी को मैं पढ़ रहा हूँ, आप इसको मैं डायग्राम देख के समझा रहा हूँ, आप इसको देखते रहिएगा साथ साथ में। तो डायग्राम को मैं जूम कर देता हूँ पहले, अभी डायग्राम क्लियरली दिख रहा होगा, एक मिनट। हाँ देखिए हम देख सकते हैं कि जीरो डिग्री सेल्सियस, हम्म, यहाँ पर जब हमारा पहुँच गया है, क्या चीज़, आइस, ये हमारा आइस स्टेट में था माइनस फोर्टी डिग्री पे, अभी हमारा कहाँ आ गया है, जीरो। कितना डिग्री सेल्सियस का चेंजेस आया, फोर्टी डिग्री सेल्सियस का चेंजेस आया, तब हमारा पॉइंट यहाँ से लेके यहाँ तक राइज किया। फिर अब हम जब eighty calorie twenty calorie add किए थे तब, तब यहाँ से लेके यहाँ तक राइज किया था ए पॉइंट तक। अब समझिए कि ट्वेंटी कैलोरी से लेके हंड्रेड कैलोरी तक भी हमारा यहाँ पर ही टेम्परेचर में कोई भी चेंजेस नहीं आ रहा है। हम इसमें एटी मोर कैलोरी ऐड किए हैं, ट्वेंटी से लेके हंड्रेड तक हुआ, हम्म, तब भी इसमें किसी भी टाइप का टेम्परेचर में चेंजेस नहीं आ रहा है। लेकिन यहाँ पर जब तक हमारा, जब तक हमारा ये जो आइस और वाटर का जो मिक्सचर यहाँ पर जब तक चल रहा है, जब तक ये पूरा completely one gram of water में कन्वर्ट नहीं हो जाता, हम्म, हम स्टार्ट किससे किए थे, वन ग्राम ऑफ आइस से स्टार्ट किए थे ना, वन ग्राम ऑफ आइस से स्टार्ट किए थे, फिर यहाँ पर आया, फिर ये धीरे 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 हमारा वन ग्राम ऑफ वाटर में जब तक टोटली कन्वर्ट नहीं हो जाता तब तक यहाँ पर भी कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। फिर यहाँ पर बोला गया है कि जब हमारा आइस टू लिक्विड वाटर यहाँ पर ही चेंजेस हो जाएगा, after the change from ice to liquid water at zero degree Celsius, additional heat उसमें दरकार होगा वाटर का टेम्परेचर को राइज करने के लिए बी टू सी, ठीक है, B to C additional heat का यहाँ पर ही हमें दरकार होगा। ओके, क्या होगा, एडिशनल हीट का हमें यहाँ पर दरकार होगा point B to C water का टेम्परेचर को राइज करने के लिए। तो जैसे कि हम इस फिगर में देख सकते हैं अभी, तो ये हमारा एक कैलोरी हीट यहाँ पर ही दरकार होता है। It takes one calorie of heat, hmm, to raise the temperature of the gram of water one degree Celsius. हम्म, समझ में आ गया।
हम पहले पढ़े थे it takes one calorie of heat, यहाँ पर वन कैलोरी ऑफ हीट का दरकार होता है हमारे टेम्परेचर को राइज करने के लिए एक डिग्री सेल्सियस। देयरफॉर इसीलिए हम अनदर हंड्रेड कैलोरी यहाँ पर ही ऐड करना पड़ता है, must be added before the gram of water reaches the boiling point of hundred degree Celsius. ठीक है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पहुँचने से पहले हमें यहाँ पर ही अनदर हंड्रेड कैलोरी यहाँ पर ही ऐड करना पड़ता है, तब हमारा जाकर ये जो बी टू पॉइंट सी जाता है और हमारा वहाँ पर ही वाटर का हीट हो जाता है। तो इसी को हम लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग बोलते हैं। इन सिंपल लैंग्वेज और एक बार मैं इसको डायग्राम को अच्छे से समझा देता हूँ, एक मिनट साफ कर लेने दीजिए। हम्म, हो गया, हो गया, ओके फाइन। नाउ शुरू से देखिए कि सपोज एक ग्राम ऑफ आइस, यहाँ पर हम वन ग्राम ऑफ आइस लिए हैं, हम्म, और फिर इसमें हम क्या कर रहे हैं, ट्वेंटी कैलोरी हीट यहाँ पर ही दे रहे हैं। तो उससे क्या होता है, हमारा यहाँ पर फोर्टी डिग्री सेल्सियस का चेंजेस आएगा, हम्म, जो कि हमारा minus forty to zero degree Celsius तक यहाँ पर ही पहुँच गया। मतलब हमारा पहले आइस की स्टेट में था, आइस स्टेट में था, आइस, आइस स्टेट में हमारा आइस था, ठीक है, हमारा वही था, वाटर था। फिर ये इसको जब हम ट्वेंटी कैलोरी हीट दिए तो यहाँ पर ही धीरे धीरे आके यहाँ पर ही जीरो डिग्री सेल्सियस पे आ गया। अभी हमारा वाटर पूरे तरीके से, मतलब आइस जो है पूरे तरीके से वाटर में कन्वर्ट नहीं हुआ है। हम्म, यहाँ पर ही आइस और वाटर का धीरे धीरे मिक्सचर चलेगा, है। और फिर अगर हम इसमें और एटी कैलोरी ऐड करते हैं तो ट्वेंटी में एट्टी ऐड किए तो कहाँ पर पहुँच गया, हंड्रेड। हम्म, तो यहाँ तक हमारा, यहाँ पर भी देखते हैं कि इसमें ए टू बी पॉइंट में किसी प्रकार का इसमें चेंजेस नहीं आता है। हम्म, तो यहाँ पर ही हम क्या बोलते हैं कि जो लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग है, हम्म, अब जान लीजिए ये जो लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग है ये हमारा क्या है, एटी कैलोरी पर ग्राम, हम्म, यहाँ पर ही दिए हैं। तो ये बोलता है कि energy needed, latent of latent heat of melting is the energy, कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड होता है इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड को तोड़ने के लिए, जो कि हमारा वाटर मॉलिक्यूल को होल्ड करके रखे हुए हैं in place in ice crystals. ठीक है, तो जो टेम्परेचर है रिमेन अनचेंज्ड, बढ़ेगा ही नहीं, हम्म, until most of the bonds are broken, जब तक पूरे तरीके से हर बॉन्ड वहाँ पर ही टूट ना जाए और पूरा कम्प्लीटली जो हमारा आइस और वाटर का जो मिक्सचर है वो पूरा कम्प्लीटली हमारा वन ग्राम ऑफ वाटर में कन्वर्ट ना हो जाए। मतलब वन ग्राम ऑफ आइस से लेके हमारा पूरे वन ग्राम ऑफ वाटर तक जब तक कन्वर्ट नहीं हो जाता, यहाँ पर किसी प्रकार का चेंजेस नहीं आएगा। और जैसे ही हमारा आइस से लिक्विड वाटर में पूरे अच्छे तरीके से मतलब चेंजेस हो जाता है जीरो डिग्री सेल्सियस पे, तो उसमें क्या होता है, हमें एक एडिशनल हीट का दरकार होता है, ठीक है, जो हमारा वाटर टेम्परेचर को राइज कर सके point B to point C तक। हम्म, और फिर तो उसके लिए हमें क्या होता है कि वन कैलोरी ऑफ हीट का दरकार होता है टेम्परेचर को राइज करने के लिए to the gram of one degree Celsius, ठीक है।
As it does, it takes 1 calorie of heat to raise the temperature of the gram of water 1 degree Celsius. तो 1 डिग्री सेल्सियस हमारा अगर फ़ारेनहाइट में बोला जाए तो हमारा कितना होगा, 1.8 डिग्री फ़ारेनहाइट, जो कि मतलब लगभग हम यहाँ पर 100 मोर कैलोरी ऐड करेंगे तब जाकर हमारा क्या होगा, वाटर का टेम्परेचर जो है point B to point C पहुँचेगा। हम्म, और इसी को हम लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग के प्रोसेस को बोलते हैं। और अभी हम पढ़ेंगे लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन क्या होता है। ठीक है, तो इसको पहले मैं साफ कर देता हूँ एक मिनट। हाँ, तो यहाँ पर ही हमारा दिया हुआ है, पीछे हम देख सकते हैं, नीचे आप देखिएगा ना, तो यहाँ पर नीचे latent heat of vaporisation, latent heat of evaporation, फिर लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, फिर लेटेंट हीट ऑफ फ्रीजिंग, ये सब के बारे में पढ़ेंगे। तो ये डायग्राम ये सब दिया हुआ है, देख लीजिए आप। हम्म, ये लेटेंट वेपोराइजेशन, इवापोरेशन, कंडेंसेशन और फिर फ्रीजिंग। तो पहले हम देखते हैं डायग्राम को, पहले जूम कर लेते हैं और फिर इसके बारे में अच्छे से पढ़ते हैं। हम्म? हाँ, तो इसमें बोल क्या रहा है कि हमारा देखिए के फिगर में सी टू डी पॉइंट है वो फिर से फ्लैटन आउट हो गया है, मतलब ये बढ़ नहीं रहा है। हम्म, तो ये जो प्लेट्यू है, ये जो हो रहा है हमारा, इसे हम क्या बोलते हैं, ये जो लाइन हमें, इसे ही हम लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन बोलते हैं, जो कि लगभग एक ग्राम ऑफ वाटर को बढ़ाने के लिए हमें 540 कैलोरी पर ग्राम चाहिए होता है। तो लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा होता है लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग से, जो कि हमारा लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग कितना है, 80 कैलोरी पर ग्राम है। वहीं पर हमारा लेटेंट हीट वेपोराइजेशन हो जाता है 540 कैलोरी पर ग्राम। तो ये जो डिफरेंस है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में है, लगभग 7 टाइम्स है। तो हमारा इसलिए बोला जाता है लेटेंट हीट वेपोराइजेशन जो है वो हमारा लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग से बहुत ही ज़्यादा होता है। तो ऐसा यहाँ पर हो किस लिए रहा है, तो यहाँ पर ऐसा बोला जाता है कि हमारा एक ग्राम सब्सटेंस जो हम लिए थे, ठीक है, यहाँ पर जो एक ग्राम सब्सटेंस लिए थे, अभी हमारा ये किस में आ गया, ये बॉइलिंग पॉइंट में आ गया है, ठीक है, हमारा बॉयल हो रहा है। और अभी यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट में इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड जो है हमारे वाटर मॉलिक्यूल का, जितने भी इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड है वो सब के सबको टूटना पड़ेगा, तब जाकर हमारा लिक्विड टू हमारा ये जो लिक्विड है उससे पूरा वेपर फॉर्म में यहाँ पर ही कन्वर्ट होगा, मतलब पूरे गैस फॉर्म में यहाँ पर ही कन्वर्ट होगा, तब जाके यहाँ पर ही हमारा वाटर वेपर का फॉर्मेशन होगा और फिर तभी जाके राइज करता है। तो लगभग हमें 540 कैलोरी पर ग्राम और ऐड करना पड़ेगा, हम्म, तब हमारा बॉइलिंग से जाके हमारा वाटर वेपर फॉर्म में, मतलब गैसियस फॉर्म में यहाँ पर ही जाके कन्वर्ट होगा। और फिर हमारा ये डायग्राम अगर हम देखें तो ये हमें बताता है, ये डायग्राम जो कि हमारा फिगर 5.9, हाँ, तो ये डायग्राम में अगर हम देखें तो हमें बता क्या रहा है कि लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन जो है हमारा वो इतना ज़्यादा क्यों है लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग से। तो जैसे कि हम देख सकते हैं ये सॉलिड फॉर्म में है और ये फिर लिक्विड और ये फिर गैसियस। तो सॉलिड टू लिक्विड चेंज होने में हमें कुछ अमाउंट का ही वहाँ पर मॉलिक्यूलर बॉन्ड जो होता है उसके बीच उसको टूटना पड़ता है, ठीक है। उसमें के बीच कुछ अमाउंट के ही, हम्म, हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड जो है उन्हें टूटना पड़ता है हमारा सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होने के लिए। हम्म, लेकिन लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होने के लिए जितने भी हाइड्रोजन बॉन्ड हैं, जितने भी हैं, कम्प्लीटली उसको टूटना पड़ेगा हमारा लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होने के लिए। इसीलिए हमारा लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन जो है वो इतना ज़्यादा होता है लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग से। समझ में आ गया? वैसे ही हमारा डायग्राम बताया गया है कि सॉ-, सॉलिड स्टेट में हमारा वाटर जो आइस के फॉर्म में रह रहा है तो इसके बीच में क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड बहुत सारे हैं, फिर उसे यहाँ पर ही टूटना पड़ रहा है, तो यहाँ पर ही बहुत ही कम हाइड्रोजन बॉन्ड, देखिए अभी भी सब टूटे नहीं हैं, फिर भी हैं हाइड्रोजन बॉन्ड कुछ हैं और कुछ स्लाइड पास्ट हुए हैं तो वो पानी में कन्वर्ट हो गया है बाकी, लेकिन इसे गैस फॉर्म में कन्वर्ट होने के लिए हर किसी को टूटना पड़ेगा यहाँ पर, तो इसीलिए ज़्यादा होता है, ठीक है। तो वही चीज़ दिया हुआ है। अभी हम पढ़ते हैं लेटेंट हीट ऑफ इवापोरेशन के बारे में। अगर उससे पहले हम latent, latent heat of vaporisation में ही एक टॉपिक है, जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा जाता है मेनली हमारा स्टीम के वजह से, मतलब why does steam cause more severe burns than boiling water. अगर हम बॉइलिंग वाटर को छू लें तो वो हमें उतना ज़्यादा जलता नहीं है, लेकिन अगर हम स्टीम के पास चले जाएं, स्टीम जहाँ से निकलते रहेगा उसके पास चले जाएं तो हमारा वो ज़्यादा जलता है, ठीक है, ज़्यादा वहाँ पर ही जल जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि, और चलिए पहले क्योंकि जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन का डेफिनेशन, एक्चुअल टर्म डेफिनेशन क्या होता है। यहाँ पर ही तो मैं बता चुका हूँ, फिर भी और एक बार बता देता हूँ कि लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, लिखिए यहाँ पर latent heat of vaporization, latent heat of vaporization is the amount of heat, is the amount of heat energy required to change a unit of, a unit of mass of liquid, a unit of mass of liquid into vapor, into vapor at atmospheric pressure, at atmospheric pressure, hmm, at its boiling point, ठीक है। अभी हम जानते हैं कि ऐसा स्टीम ज़्यादा हीट क्यों होता है, कि क्या होता है, इसके बारे में अच्छे से पढ़ते हैं अभी हम।
तो उसको समझाने के लिए पहले हम इसको थोड़ा साफ कर लेते हैं। तो इसमें बोला क्या गया है कि हमारा सपोज ये एक पानी गर्म करने के लिए हम पॉट लिए हुए हैं, हम्म, तो बॉइलिंग पॉइंट जो होता है ना वाटर का, उसको एक specific amount of heat energy दरकार होता है उसको बॉयल होने के लिए। वाटर को बॉयल होने के लिए एक specific amount of heat energy दरकार होता है। जबकि और जैसे ही हमारे ये बॉइलिंग वाटर से स्टीम निकलते हैं बाहर, हम्म, ये बॉइलिंग वाटर से हमारा स्टीम निकल रहे हैं बाहर, तो उस दौरान क्या होता है, हमारा, हमारा पानी का जो बॉइलिंग वाटर है ना, वो पानी का जो बॉइलिंग वाटर जो उसका ही गर्मी हो रहा है वो भी उसके साथ निकलता है और उसके साथ हमारा लेटेंट हीट वेपोराइजेशन में निकलता है। इसीलिए हमारा जो स्टीम होता है वो कंपैरेटिवली ज़्यादा बर्न करता है एज ए मतलब बॉइलिंग वाटर से, ठीक है। ऐसा बोला जाता है कि लेटेंट हीट इवेपोरेशन हमारा होता क्या है कि सी का सरफेस टेम्परेचर, सपोज ये हमारा सी है, हम्म, तो इसका सरफेस टेम्परेचर जो होता है ऐसा माना जाता है कि ये 20 डिग्री सेल्सियस एवरेज होता है और या इससे भी कम होता है। तो एक क्वेश्चन फिर हमारे दिमाग में आता है कि अगर ओशन का जो सरफेस है उसका अगर टेम्परेचर हमारा 20 डिग्री सेल्सियस है या उससे भी कम है, तो उस दौरान हमारा वाटर इवापोरेट होकर कैसे चले जाते हैं, ठीक है, हमारा उस दौरान वाटर का इवापोरेशन कैसे होता है। तो वो जानने से पहले हम जानते हैं कि इवापोरेशन क्या होता है। तो इवापोरेशन का हमारा डेफिनेशन हो जाएगा कि लिक्विड का गैस में कन्वर्ट होना बिलो द बॉइलिंग पॉइंट, उससे हम इवापोरेशन बोलते हैं। तो the conversion of a liquid to a gas below the boiling point is called the evaporation. Now हमारा जो सपोज ओशन है, सपोज ये हमारा एक ओशन है, ठीक है, तो ओशन का जो सरफेस टेम्परेचर है उसमें क्या होता है ना, हर इंडिविजुअल मॉलिक्यूल्स जो रहते हैं उसके सरफेस पे हर इंडिविजुअल मॉलिक्यूल जो रहते हैं उन्हें हमारा अभी लिक्विड स्टेट पे है, उससे ऑब्वियसली गैसियस स्टेट में चेंज होना पड़ेगा, तभी तो वो जाएगा कन्वर्ट होगा, हम्म, वेपर फॉर्म में, हम्म, तो उनका जो एनर्जी रहता है वो कंपेरेटिवली वाटर मॉलिक्यूल जो हमारे 100 डिग्री सेल्सियस पे रहते हैं उनसे कम रहता है। जो हमारा एडिशनल एनर्जी दरकार होता है हमारा सराउंडिंग वाटर मॉलिक्यूल से उसे ब्रेक फ्री होने के लिए, तो उसमें क्या होता है, हमारा इंडिविजुअल मॉलिक्यूल हमारा एनर्जी कैप हीट एनर्जी को कैप्चर करता है। कहाँ से? उसके नेबर से हमारा हीट एनर्जी को वो कैप्चर करता है। अगर अलग भाषा में बोला जाए तो हमारा जो मॉलिक्यूल लेफ्ट बिहाइंड बच जा रहा है वो हमारा हीट एनर्जी को लॉस्ट करेगा, कहाँ पर? टू दोज जो हमारा इवापोरेट करेंगे। तो यही हमारा एक्सप्लेन करता है कूलिंग इफेक्ट्स ऑफ इवापोरेशन। हमारा लगभग ऐसा देखा गया है कि it takes more than 500 calorie of heat to produce 1 gram of water vapour from the ocean surface at temperatures less than 100 degree Celsius, ठीक है। तो 500 कैलोरी हीट से भी यहाँ पर ही ज़्यादा अमाउंट का एनर्जी यहाँ पर ही दरकार होता है हमारा 1 ग्राम वाटर वेपर जो हमारा ओशन सरफेस टेम्परेचर पे है लेस देन 100 डिग्री सेल्सियस को प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है। तो हमारा एट ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस क्या हो रहा था, हमारा at in for instance the latent heat of evaporation is 585 calorie per gram. Twenty degree Celsius पे हमारा क्या हो रहा था, लेटेंट हीट ऑफ इवापोरेशन जो था वो 585 कैलोरी पर ग्राम पाया जा रहा था। तो इसका मतलब क्या हुआ, मोर हीट यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने के लिए। हम्म, तो एट हायर टेम्परेचर हमारा लिक्विड वाटर जो होगा उसका क्या होगा, फ्यूअर हाइड्रोजन बॉन्ड्स रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये मॉलिक्यूल्स जो है आके वाइब्रेट करेंगे और जॉस्टलिंग अबाउट मोर, ठीक है। और अभी हम देखें latent heat of condensation. Condensation मतलब हम जानते हैं कि यहाँ पर हमारा क्या होगा, वो हमारा वाटर वेपर को लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करने को कंडेंसेशन बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि जब हमारा वाटर वेपर सफिशिएंटली कूल हो जाएगा तो वो हमारा लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ पर हमारा लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन जो है सराउंडिंग एयर में रिलीज हो जाएंगे। तो on a small on a small scale अगर हम देखें तो हमारा जो हीट रिलीज हो रहा है वो इनफ रहता है खाना बनाने के लिए, to cook food. This is how steam works. इसी तरीके से हमारा स्टीमर काम करता है। और अगर लार्ज स्केल में बोला जाए तो हीट हमारा जो रिलीज हो रहा है वो सफिशियंट है power to power large thunderstorm और इवन हरिकेन्स। और इसके बारे में अच्छे से हम पढ़ेंगे कहाँ पर, चैप्टर सिक्स में। ओके, तो अगर हम लेटेंट हीट ऑफ फ्रीजिंग के बारे में बात करें तो लेटेंट मतलब फिर से आप जान लीजिए क्या होता है वो हिडन, तो हिडन हीट ऑफ फ्रीजिंग। तो हीट हमारा रिलीज होता है तब जब हमारा वाटर फ्रीज होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखिए बात क्या बोला जा रहा है कि जब हमारा वाटर फ्रीज होता है तब भी हमारा हीट का वहाँ पर ही रिलीज होता है, ठीक है, हीट रिलीज होता है। तो जो अमाउंट का हमारा हीट वहाँ पर रिलीज हो रहा है तो कब होगा, जब हमारा वाटर फ्रीज होता है, is the same amount that was absorb when the water was melted in the first place, ठीक है। इसीलिए जो लेटेंट हीट ऑफ फ्रीजिंग है वो आइडेंटिकल रहता है लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग से। तो यहाँ पर हमें क्या पता लगा, एक तो इम्पोर्टेंट बात है कि latent heat of freezing is equal to, is identical to latent heat of melting, याद रखिएगा। इसी तरीके से लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन और कंडेंसेशन भी इक्वल रहते हैं। तो लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन और लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन भी इक्वल पाए जाते हैं, ठीक है। तो यही हो गया हमारा लेटेंट हीट ऑफ फ्रीजिंग। अभी हम पढ़ते हैं ग्लोबल थर्मोस्टैटिक इफेक्ट्स। हर देश में जहाँ पर ठंडी बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में पड़ता है तो वहाँ पर क्या होता है, लोग वहाँ पर अपने घरों का टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए एक ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल करते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, थर्मोस्टेट बोलते हैं। तो उससे क्या होता है, हमारे घर का टेम्परेचर जो है वो इक्वली मेंटेन रहता है, मतलब जितना टेम्परेचर उनको चाहिए वैसे हीट करने के लिए मेंटेन रहता है। तो वैसा ही हमारा अर्थ का एक नेचुरल थर्मोस्टेट होता है जो कि हमारा लार्जली कंट्रोल किसके द्वारा होता है, प्रॉपर्टीज़ ऑफ वाटर के द्वारा यहाँ पर होता है। तो वाटर का प्रॉपर्टी के चलते हमारा नेचुरल थर्मोस्टेट जो हमारा अर्थ का वो लार्जली उससे कंट्रोल होता है। हम्म?
हमारे जो थर्मोस्टेटिक इफ़ेक्ट्स हैं वाटर के, उसके द्वारा क्या होता है, वो हमारा उसमें यूनिक प्रॉपर्टी ऑफ वाटर पाए जाते हैं, हम्म, जो कि हमारा ग्लोबल टेम्परेचर को मॉडरेट चेंज करने में हेल्प करता है, जिसके द्वारा हमारा क्या होता है, अर्थ का क्लाइमेट भी वहाँ पर ही इनडायरेक्टली चेंज होता है। जैसे अगर हम एग्जांपल देखें तो huge amount of heat energy release कहाँ पर होता है, इवापोरेशन कंडेंसेशन साइकिल को एग्जिस्ट करने में, और उसके चलते हमारा लाइफ अर्थ पे पॉसिबल है। मतलब इवापोरेशन यहाँ पर ही हो रहा है, फिर कंडेंसेशन हो रहा है, ठीक है। मतलब ओशन में ओशन है तो यहाँ पर इवापोरेशन हो रहा है, फिर यहाँ पर ही जाके कंडेंसेशन बारिश यहाँ पर फिर से बन रहा है, ठीक है। उसी की वजह से हमारा अर्थ पे पानी पाया जाता है अच्छे तरीके से सब जगह, और हमारा लाइफ यहाँ पर ही पॉसिबल हो पाता है। अगर हम बात करें तो सन जो है हमारा अर्थ में एनर्जी को रिलीज करता है, ठीक है। धूप से मतलब सूरज से हमें पृथ्वी में गर्मी मिलता है, जिसके वजह से क्या होता है, कुछ अमाउंट का जो हीट रहता है वो हमारा ओशन में जाके स्टोर हो जाता है, और फिर इवापोरेशन, इवापोरेशन के द्वारा यहाँ पर ये जो हीट एनर्जी जो स्टोर हुआ है ओशन में वो हमारा रिलीज हो जाता है, और फिर ये हमारा कहाँ पर चले जाता है, एटमॉस्फेयर में चले जाता है। और फिर जब हमारा कूलर अपर एटमॉस्फेयर होते हैं, अपर एटमॉस्फेयर जब हमारा कूल होता है तो वहाँ पर ही फिर क्या होता है, हमारा वाटर वेपर कंडेंस होंगे और फिर ये क्लाउड में वहाँ पर ही फॉर्म हो जाता है, जो कि हमारा एक सोर्स है प्रेसिपिटेशन का। प्रेसिपिटेशन मतलब यहाँ पर ही फिर बारिश होगा, फिर यहाँ पर स्नो पाया जाएगा। हम्म, तो जब ये बारिश यहाँ पर ही होते हैं तो यहाँ पर ही क्या होता है, ये रिलीज करता है लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, ठीक है। नाउ अगर हम मैप देखें, जो कि हमारा फिगर 5.10 में यहाँ पर दिया हुआ है इसमें, ठीक है, तो इसको मैं भी आपको बताऊंगा अच्छे से। तो इसमें क्या हो रहा है हमारा, इसमें हमारा ये दिखा रहा है कि किस तरीके से हमारा साइकिल ऑफ इवापोरेशन और कंडेंसेशन जो है वो रिलीज करता है large amount of heat energy from the low latitude air ocean, और हमारा ऐड करता है huge amount of heat energy to the heat deficient higher latitudes, ठीक है। जहाँ पर हमारा एनर्जी का कमी है वहाँ पर ही हमारा large amount of heat add हो रहा है, और जहाँ पर एनर्जी बहुत ज़्यादा है वहाँ पर ही किस तरीके से हमारा एनर्जी वहाँ से रिमूव हो रहा है। और कहाँ पर हमारा ज़्यादा एनर्जी है, हम्म, वहाँ पर लो लैटिट्यूड एरिया में, और कहाँ पर कम एनर्जी है, हम्म, मतलब कम अमाउंट का हीट वहाँ पर प्रेजेंट होता है, तो हमारा वो है हाई लैटिट्यूड। जैसे कि हम पहाड़ के ऊपर अगर चले जाएँ तो वहाँ पर हमें मतलब बहुत ही ठंडी मिलेगा, मतलब कम अमाउंट का हीट एनर्जी वहाँ पर ही मौजूद है। वही अगर हम कॉन्टिनेंटल एरिया पे आ जाएँ तो वहाँ पर ही हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट का हीट एनर्जी मिलेगा, ठीक है। तो वही बात यहाँ पर बोला गया है। तो अभी हम इसको पढ़ेंगे इसके बारे में अच्छे से।
इस फिगर को जब आप गौर से देखिएगा तो इसमें आपको एक बात पता चलता है कि इक्वेटर के पास ऑब्वियसली हम जानते हैं कि इक्वेटर के पास सबसे ज़्यादा गर्मी पाया जाता है, बहुत ज़्यादा अमाउंट का हीट यहाँ पर प्रेजेंट रहता है, ठीक है। तो जिसके द्वारा क्या होगा, हमारा यहाँ पर क्या होगा, हीट जो है रिमूव होगा from the tropical oceans. Tropical ocean मतलब ट्रॉपिकल एरिया जो हमारा है वहाँ से हमारा हीट जो है रिमूव होगा और फिर वो कहाँ चले जाएगा, पोल्स के पास चले जाएंगे, ठीक है, जैसे ये जा रहे हैं। और फिर जब पोल्स के पास जाएंगे तो यहाँ पर एक कूलर एटमॉस्फेयर होने के कारण ऊपर जब कूल होगा तो यहाँ पर ही क्या होगा, हमारा ये प्रेसिपिटेशन फॉर्म में आ जाएगा और फिर यहाँ से हमारा बारिश होगा। तो यही इसी से हमारा अर्थ का क्लाइमेट जो है वो मेंटेन रहता है, मॉडरेट रहता है, ठीक है। अभी और फिर ये हमारा डायग्राम बताता है कि ये क्या दर्शा रहा है कि ओशन हमारा क्या एक्सपीरियंस कर रहा है, बहुत ही स्लाइट टेम्परेचर चेंजेस मतलब एक्सपीरियंस कर रहा है। डे टू नाइट अगर हम देखें तो डे और नाइट में हमारा ये बहुत ही कम अमाउंट का यहाँ पर ही टेम्परेचर में चेंजेस पाया जाता है। जैसे कि सपोज अगर यहाँ पर ही ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पाया जा रहा है तो कितना ज़्यादा से ज़्यादा एटीन, फिफ्टीन ऐसे ही मतलब नॉर्मली चेंजेस होते हैं। लेकिन वही अगर कॉन्टिनेंट का बात करें हम तो यहाँ पर ही टेम्परेचर बहुत ज़्यादा अमाउंट में चेंजेस पाए जाते हैं। जैसे कि मैक्सिमम यहाँ पर ही फोर्टी फाइव, फिफ्टी, फिफ्टी तक चले जाता है। फिर ठंडी टाइम में यहाँ पर ही ऑलमोस्ट हमारा माइनस में भी कभी कभी आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पर ही बहुत सारे केसेस पाए जाते हैं। तो ये, ये लैंड पार्ट में, कॉन्टिनेंटल पार्ट में हमारा क्या होता है, इंटीरियर ऑफ लैंड मासेस में हमें लार्ज टेम्परेचर वेरिएशन मिलता है डे टू नाइट के चेंजेस के दौरान, ठीक है। अभी हम अगर बात करें और फिर यहाँ पर हमें क्या पता चल रहा है, इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट तो है नहीं, लेकिन हाँ एक मैराइन इफेक्ट है। मैराइन इफेक्ट ये होता क्या है, ये हमारा ओशन का एबिलिटी होता है कि किस तरीके से वो टेम्परेचर जो है अलोंग कोस्ट लाइन और आइलैंड वो टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, मैराइन इफेक्ट बोलते हैं। तो अगर इन इन टर्म बोल डेफिनेशन बोला जाए तो ability of the ocean to moderate temperature along coast lines and islands is referred to as marine effect. और वही कॉन्टिनेंटल इफेक्ट हमारा क्या हो जाता है, जब हमारा एरिया लेस इफेक्ट होगा बाय द सी और therefore having a greater range of temperature differences यहाँ पर पाए जाएंगे बोथ डेली एंड ईयरली, तो उसे हम are said to experience a continental effect यहाँ पर हम बोलेंगे। मराइन इफेक्ट और कॉन्टिनेंटल इफेक्ट समझ गए, तो यहीं पर हो गया हमारा ये सब खत्म हो गया। Now water density as a result of thermal contraction. हम चैप्टर वन को रिकॉल करें तो उसमें हम क्या पढ़े थे कि density equal to mass per unit volume और कि हमारा how heavy something is for its size, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये पाया गया कि हमारा डेंसिटी जो है वो रिलेटेड किससे है कि हमारा मॉलिक्यूल्स और आयन जो है सब्सटेंस के वो एक दूसरे में कितना पैक टुगेदर हैं या फिर उनका डेंसिटी उससे हमें पता चलता है। तो ultimately density is related to how tightly the molecules और आयन्स ऑफ ए सब्सटेंस आर। तो अब यहाँ पर अगर देखें तो यूनिट ऑफ डेंसिटी क्या है हमारा, यूनिट ऑफ डेंसिटी हमारा हो जाता है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, याद रखिएगा इसे। और प्योर वाटर का डेंसिटी कितना होता है हमारा, pure water is density of 1 gram per centimetre cube. Hmm, specific heat भी पढ़े थे हम, कितना था स्पेसिफिक हीट हमारा प्योर वाटर का 1 था। हम्म, तो प्योर वाटर का है density of 1 gram per centimetre cube. अभी यहाँ पर अगर हम नोट करें तो क्या चीज़, टेम्परेचर, सैलिनिटी और pressure all effect water density. Water density पे ये सारा का इफेक्ट होता है, टेम्परेचर भी, सैलिनिटी भी और प्रेशर भी। देखा गया है कि डेंसिटी जो है बहुत सारे सब्सटेंस के वो इंक्रीज कैसे करते हैं, जब हमारा टेम्परेचर डिक्रीज होता है। इंक्रीजेस कैसे करते हैं, डेंसिटी इंक्रीज करेगा कब हमारा, जब हमारा टेम्परेचर डिक्रीज होगा। ऑब्वियसली जब टेम्परेचर डिक्रीज होगा मतलब वहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्शन होगा, वो ठंडा होगा तो ऑब्वियसली कोई चीज़ वहाँ पर भारी हो जाता है, तो वहाँ पर डेंसिटी हमारा वहाँ पर ही क्या होगा, बढ़ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कोल्ड एयर जब हमारा सिंक करता है और वार्म एयर जब हमारा राइज करता है, क्यों? क्योंकि कोल्ड एयर जो है वो डेंसर है और वार्म एयर जो है हमारा वो, अ, वार्म मतलब कम डेंसर है एज रिलेटिव टू हमारा कोल्ड एयर। हम्म, तो डेंसिटी हमारा इंक्रीज करता है एज टेम्परेचर डिक्रीजेस, क्योंकि यहाँ पर मॉलिक्यूल जो है वो एनर्जी को लूज कर देते हैं और वो स्लो डाउन हो जाते हैं, इसलिए so the number of molecules occupy less space. और ये जो श्रिंकेज हो रहा है जो कि हमारा कोल्ड टेम्परेचर के चलते, तो ये हमारा हो जाएगा थर्मल कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पर ही हो जाएगा, हम्म, जो कि हमारा अकर कहाँ पर करता है वाटर में, but only to a certain point. और अगर देखा जाए तो जैसे कि हमारा प्योर वाटर ठंडा होता है 4 डिग्री सेल्सियस में, as pure water cools to 4 degree Celsius, 4 degree Celsius तक हमारा कूल हो जाता है। इसको मैं अच्छे से समझाऊंगा, इसमें इसी में से समझाऊंगा। यहाँ पर देखिए 4 डिग्री सेल्सियस से जब कूल हो गया तो उसका क्या हो जाएगा, डेंसिटी वहाँ पर ही बढ़ जाता है, इस डेंसिटी इंक्रीजेस। लेकिन from 4 degree Celsius down to 0 degree Celsius अगर हम जाएं तो वहाँ पर ही क्या होगा, उसका डेंसिटी जो है वो डिक्रीज करेगा। यहाँ पर ही हम इसको देख सकते हैं, 4 डिग्री से 0 डिग्री सेल्सियस में हम जाएंगे तो यहाँ पर ही क्या होगा, इसका डेंसिटी यहाँ पर ही हमारा डिक्रीज करेगा। अलग भाषा में अगर बोला जाए तो हमारा यहाँ पर क्या हो रहा है, वाटर स्टॉप्स कॉन्ट्रैक्टिंग, कॉन्ट्रैक्ट होना बंद हो जा रहा है और वो एक्चुअली में क्या हो रहा है, एक्सपांड हो रहा है, जिससी की वजह से हमारा क्या होता है यहाँ पर ही हमारा वो आइस फ्लोट कर पाता है वाटर पे, हम्म, जो कि highly unusual among earth many substances, और ऐसा बहुत ही रेयर पाए जाते हैं, इसीलिए वाटर का एक यूनिक प्रॉपर्टी बोला जाता है ये। तो इसी की वजह से क्या होता है, the result is that ice हमारा लेस डेंस होता है लिक्विड वाटर से। हम्म, so ice floats on water. For more substances, अगर बहुत से अदर सब्सटेंसेस अगर हम देखें तो सॉलिड स्टेट जो होता है वो डेंसर होता है लिक्विड स्टेट से, और इसीलिए हमारा सॉलिड स्टेट सिंक हो जाता है। तो ऐसा why is ice less dense liquid water, हमारा आइस जो है लिक्विड वाटर से कम डेंस ऐसा क्यों है, तो इसके बारे में भी पढ़ेंगे।
तो ये फिगर जब हम अगर देखें, ये फिगर हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आप ये फिगर को ध्यान से देखिए। हम्म, तो इसमें क्या बोला है कि किस तरीके से मॉलिक्यूलर पैकिंग जो है वो हमारा वाटर के अप्रोच को वहाँ पर ही चेंज कर देता है। जैसे ही हमारा वाटर जो है फ्रीजिंग पॉइंट की तरफ बढ़ता है, जैसे फ्रीज होने के लिए, तो हमारा वहाँ पर ही मॉलिक्यूलर पैकिंग किस तरीके से हमारा वाटर मतलब वहाँ पर ही चेंजेस आता है। हम्म, जैसे कि अगर देखें from point A to C, इस फिगर में ए टू सी अगर हम देखें तो हमारा सपोज ये ए है, हम्म, और यहाँ पर ही सी, इसमें हम देख रहे हैं तो इसमें क्या क्या चेंजेस पाया गया हमारा। यहाँ पर क्या हुआ कि हमारा यहाँ पर टेम्परेचर जो temperature decreases from 20 degree Celsius to 4 degree Celsius, ठीक है। यहाँ पर हमारा टेम्परेचर कितना था, 20 डिग्री सेल्सियस था ए में, और फिर हम जैसे जैसे इधर आगे बढ़े तो यहाँ पर क्या हो गया, टेम्परेचर हमारा 4 डिग्री सेल्सियस हो गया, कहाँ पर ही सी नंबर पे लगभग, ओके। अभी और हमारा यहाँ पर ही डेंसिटी इंक्रीज कैसे कर रहा है, from 0.9982 gram per centimetre cube to 1 gram per centimetre cube, ठीक है। और यहाँ पर हमारा डेंसिटी भी देखिए कैसे चेंज कर रहे हैं ना, डेंसिटी भी यहाँ पर ही हमारा चेंजेस हो रहे हैं। यहाँ पर हमारा ए पॉइंट पे डेंसिटी कितना है, इतना 0.9982 है, और सी पॉइंट पर हमारा डेंसिटी कितना है, वन पॉइंट ट्रिप चार टू जीरो, ठीक है। और वैसे ही अगर हम बात करें तो डेंसिटी इंक्रीज इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर ही अमाउंट ऑफ थर्मल मोशन जो है वो डिक्रीज हो जाते हैं, मतलब वहाँ पर ही थर्मल मोशन मतलब हीट जो है वहाँ पर ही कम जाता है। सो द वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर ही हमारा लेस वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, the window at point C contains more water molecules than the window at point A और बी। हम्म, समझ में आ गया। नाउ ये फिगर में अगर देखें तो यहाँ पर ये क्या बोल रहा है कि जब हमारा टेम्परेचर वो 4 डिग्री सेल्सियस से भी अगर कम जाएगा तो उनका क्या होगा, ओवरऑल वॉल्यूम जो होगा वो बढ़ जाएगा। हम्म, अगेन क्योंकि यहाँ पर वाटर जो मॉलिक्यूल हैं वो begin to line up to form ice crystal. Ice crystal के लिए यहाँ पर ही फॉर्म फॉर्मेशन वहाँ पर स्टार्ट हो जाता है। तो आइस क्रिस्टल्स क्या होते हैं, आइस क्रिस्टल्स हमारा एक बल्कि ओपन सिक्स साइडेड स्ट्रक्चर होता है जिसमें जो है हमारा वाटर मॉलिक्यूल जो है बहुत ही दूर दूर तक वाइडली स्पेस्ड, बहुत ही दूर दूर तक पाया जाता है। वाटर मॉलिक्यूल का मतलब बहुत ही डिस्टेंस डिस्टेंस में पाया जाता है। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, हेक्सागोनल शेप है। हम्म, mimics the hexagonal molecular structure resulting from hydrogen bonding between water molecules. हम्म, तो by the time water fully freezes, और जैसे ही हमारा वाटर पूरे तरीके से फ्रीज हो जाता है, जो कि हमारा पॉइंट ई पे हम देख सकते हैं, यहाँ पर पॉइंट ई पे हमारा जो है आइस बन चुका है, ये आइस है। हम्म, तो पॉइंट ई पे जब हमारा पूरे तरीके से वाटर जो है फ्रीज हो गया है तो उस दौरान हमारा क्या हो रहा है, डेंसिटी जो है आइस का वो much less than that of water at four degree Celsius. जो हमारा डेंसिटी फोर डिग्री सेल्सियस पे पाया जा रहा था वाटर का, वो हमारा डेंसिटी जो हमारा फिर जो ये जीरो डिग्री सेल्सियस पे पाया जा रहा है वो बहुत ही कम है। हम्म, तो हमारा इसीलिए बोला जाता है कि डेंसिटी जो फोर डिग्री सेल्सियस पे है वाटर का, वो जैसे ही ठंडा होगा वो एक्सपांड करने लगता है, कॉन्टैक्ट नहीं होता जबकि वो एक्सपांड होने लगता है, इसलिए डेंसिटी जो आइस का वो कम होता है as compare to density of water. तो the temperature at which water achieve its maximum density. Okay, now जब हमारा वाटर फ्रीज होता है तो आप याद रखिए कि उसका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है कितना, बाय अबाउट नाइन परसेंट। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, हम्म, कि जब हमारा वाटर फ्रीज होता है तो उसका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है by about nine percent. Suppose, suppose कीजिए कि अगर कोई एक बेवरेज, मतलब कोई स्प्राइट या कुछ भी ऐसा चीज़ हुआ, वो फ्रीजर में रखा, हम्म, बेवरेज टाइप का सामान वहाँ पर ही फ्रीज़र में रखा कुछ मिनट्स के लिए, ठंडा होने के लिए वहाँ पर रखता है, और फिर अचानक से सपोज वो भूल जाता है, हम्म, तो वो क्या एक्सपीरियंस करेगा कि उसका जो वॉल्यूम था, ओरिजिनली जितना वॉल्यूम था वो बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारा वाटर जो है एक्सपांड कर रहा है, हम्म, जब फ्रीज होने पे। तो जैसे ही वो फ्रीज हुआ, हम्म, हमारा बेवरेज, तो उसका वॉल्यूम जो है वो बढ़ गया, हम्म, इन टर्म ऑफ मतलब कॉन्ट्रैक्ट होने के बजाय वो क्या हो गया, बढ़ गया। क्योंकि यहाँ पर इसीलिए बोला जाता है कि वाटर का जो प्रॉपर्टी है वो हमारा एक्सपांड करता है, हम्म, फ्रीज होने पे। तो जो कि हमारा फिगर 5.14 में इसे देख सकते हैं। फिगर 5.14 कहाँ गया, ये दे, हम्म, देख रहे हैं, glass bottle shattered by frozen water, हम्म, ये हमारा हो गया। अभी हम देखते हैं, अगर हम बात करें मैक्सिमम डेंसिटी ऑफ वाटर कितना होता है, तो वो नियरली कितना होता है मैक्सिमम डेंसिटी ऑफ वाटर 3.98 डिग्री सेल्सियस, या फिर जो कि which is 1 gram पर सीसी पर सेंटीमीटर क्यूब, हम्म, जो कितना होता है 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और रफली अगर देखा जाए तो वो कितना होता है 4 डिग्री सेल्सियस। तो अपने एग्जाम में आपका आए कि what is the maximum density of water, हम्म, तो वो कितना हो जाएगा एट 4 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 4 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। और फिर ऐसा बोला जाता है कि साइज ऑफ वाटर क्लस्टर्स जो हैं वो किस पे डिपेंड करते हैं, हमारा टेम्परेचर पे डिपेंड करते हैं। सो साइज ऑफ लिख लीजिए, size of water clusters depend upon temperature. Okay, अभी इसको हम थोड़ा मिटा देते हैं, एक मिनट, हम्म, हो गया। Let's start.
Maximum density of fresh water जो हमारा है उसमें हमारा अगर हम प्रेशर ऐड करें या फिर उसमें डिजॉल्व सब्सटेंसेस ऐड कर दें तो उसके द्वारा क्या होगा, हमारा जो maximum density of fresh water का उसका टेम्परेचर जो है वो कम जाएगा, क्योंकि because both inhibit ice formation, दोनों ही को आइस फॉर्मेशन यहाँ पर ही करना है। अगर देखा जाए तो higher pressure, for example increasing the number of water molecules in a given volume, crowding the molecules together and reducing the space available for the formation of bulky ice crystals. Okay, now increasing the amount of dissolved substances on the other hand inhibits the formation of hydrogen bonds which are necessary to form the ice crystal structure. तो इस दोनों केसेस में हमारा क्या हो रहा है, to produce ice crystals equal in volume to those that could be produced by freezing fresh water at normal pressure, more energy must be removed causing a reduction in the water freezing point. Okay, तो इसमें से कुछ खास इंपॉर्टेंट तो है नहीं, फिर भी ये पढ़ लीजिए आप, हम्म, कि बिकॉज डिजॉल्व सॉलिड्स जो हमारे होते हैं वो हमारा फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर को रिड्यूस कर देता है, जो कि एक रीजन है जिसकी वजह से हमारा वाट-, सी वाटर जो है रेयरली फ्रीज हो पाता है। हम्म, क्या बोला मैं कि डिजॉल्व सॉलिड्स जो है हमारे, डिजॉल्व सॉलिड्स जो है हमारे वो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर को क्या करते हैं, रिड्यूस कर देते हैं। वही एक रीज़न है जिसके वजह से हमारा सी वाटर जो है बहुत ही रेयरली फ्रीज कभी हो, हो पाता है, except near earth frigid poles. Earth के पोल के पास, सपोज हमारा अर्थ है तो इसका जो पोल यहाँ पर ही होता है, तो उसके पोल को छोड़कर बाकी जितना बचा है सी वाटर वहाँ पर ही रेयरली हमारा सी वाटर जो फ्रीज कभी हो पाता है। हम्म, तो यही सेम प्रिंसिपल जो है इसकी वजह से हमारा सॉल्ट जो है, why salt is spread on roads and sidewalks during the winter in cold climates. The salt हमारे क्या करता है, lowers the freezing point of water. हम्म, तो सॉल्ट की वजह से क्या होता है, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर जो है वो कम जाता है, जिसकी वजह से allow ice free roads and sidewalks at temperatures that are several degree below freezing. हम्म, तो हमारा हो गया, उतना खास इंपॉर्टेंट तो है नहीं, ये बस कॉन्सेप्चुअल बेस्ड था। और बाकी अभी बहुत ही बड़ा हो जाएगा इस चैप्टर को मैं आगे पढ़ाया तो, और तो इसको हम पार्ट वाइज करेंगे। बाकी ये आने वाले चैप्टर में होने से इसको मैं और दो पार्ट में कन्वर्ट। अगर आपको मेरा कंटेंट और अच्छा लग रहा है तो आप इसे लाइक और सब्सक्राइब प्लीज़ कीजिएगा, और साथ में, अ, और कुछ आपको सजेशन अगर देना हो तो आप कमेंट सेक्शन में आप ओपनली उसे कमेंट करके मुझे बताइएगा, ठीक है। और जितना हो सके मैं इसे जल्द से जल्द कवर करने की कोशि-, कोशिश कर रहा हूँ, और तो आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you very much.